तो आज मैं खेला जा रहा हूँ 400 Days in Pal World जहाँ पर पहली 300 Days में मैंने काफी सारे नेने पल्स को पकड़ा फिर मैंने इन पल्स को ब्रेडिंग भी करवाया जिससे मेरे को Anubis, Pilarious, Grisbolt, Ozerak, Ashtagon और आखरी में मेरे को Shadow Beak भी मिल चुका है उसे के साथ मैंने काफी सारे High Level Bosses को भी पकड़ा जिसमें Manasting, Jormantide, Anubis और आखरी में Level 50 वाला Frost Alien को भी मैंने कैच किया हाँ ये बता लगे कि उसको पकड़ता है वकड़ता मैं काफी बार मर चुका हूँ लेकिन काफी ज़द High Level के Intense Fight के बाद मैंने Frost Alien को पकड़ लिया था तो अभी आगे क्या हुआ आईए साथ में जानते है Frost Alien को कैच करने के बाद मैं आ चुका हूँ अपने Base में फिर मैंने देखा कि मेरा Base तो काफी ज़दा Congested की जैसा है मतलब इदर अपने Pulse ठीक से जा भी नहीं पारे तब ही मेरे को लगा कि मेरे को एक बढ़िया सी Base भी Build करना है हाँ मैं हर बर ये बोलता हूँ लेकिन करता नहीं हूँ तो मैंने इस बर ठान लिया कि इस बर मेरे को अपना Base को एक बढ़िया बनाना है तो सबसे पहले इदर जितने भी Pulse काम करते थे उन सारे को मैंने Pulse Box में रख दिया फिर तब ही मेरे को याद है कि मैं अपने Pulse को Enhance कर सकता हूँ तो अब तक का मेरा Strongest Pulse Prostalian को उसका Attack मैंने पूरा Max कर दिया वैससे भी इसका Health तो 14,000 है तो मैंने इसका Attack fully Max कर दिया थाटी परसंट मैंने इंक्रीज कर दिया मेरे पस और भी Pulse एरिया को ड्hounड रहा था ता भी मेरे को एक काफी फ्लाइट एरिया मिल चुकी है तो उस तरफ मैं चला गया इदर अगर मैंने देखा तो यह इरिया काफी ज़्यादा फ्लाट है और काफी बढ़िया भी है मतलब अगर मैं इदर बेस बनाँगा मेरे दिमाग में जो भी है वो सब कुछ मैं इदर कर पाँगा और यह काफी जाथ ओपन है तो मैं बहुत सारे चीज़े इदर बिल्ड कर सकता हूँ तो मैंने जल्दी से अपने पल बॉक्स इदर प्लेस करने की कोशिश किया लेकिन थबी मैंने देखा कि अल्रेडी मैंने तीन बेसेस बना चुका हूँ इस गेम में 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 एक चीज़ अच्छी लगती यह है कि जितने भी चीज़े लगे वो स्रिक्चर में बिल्ड करने के लिए वो सारे में में वापस मिल जाएंगे जब मैं उसे तोड़ दूँगा भी में देखा कि इनमटर है इस चेश्ट में बही जबना दिया तो आफि सारे चीज़े इदर एक यह बार में रख सकता हूँ दो जितनी भी सामान को जब आए तब भी मेरे बेस में पता ने कहां से एक वॉंडरिंग ट्रेडर आ गया तो मैंने उससे पकड़ने के लिए अपने पल्स स्पीर फेक दिया और मैंने भी अल्ट्रा स्पीर फेका था आई तिंग यह कैच हो जागा लेकिन पता नहीं यह तो वापस आ गया और तब ही मेरे सार मेरे मैंच में जो भी सामानते हैं उस सारे सामान मैंने इन छेस्टों में रख़ दिया वैसे तो काफी जदे समय लगया था इतने उसांते है के फिल करना पड़ा और वह पसा आकर इस चश्ष में भरना पड़ा लेकिन वुद्धर जितनी बी सामानते हैं वो सारे सामान को मैंने इस बेस में shift कर दिया तो अब इस बेस में तो आग गया जहांपर मिर hektar national को डिस्टри नहीं कर दिया उन सावन को मैंने अपने दूसरे वेस हमें shift कर दिया अभी यह पूरा एरिया खाली हो गया अब से यही मेरा main base है उसके बद मैंने एक बद चेक कर ले कि अपने base का range कितना है और मैंने देखा कि उतना जादा range नहीं है इसका लेकिन जो भी है ठीक टाक तो है और पूरा open area है तो यह काफी अच्छी बात है जो भी मेरे को build करने वो मैं कर सकता हूँ भी फिर मैंने यहाँ पर stone foundation लगा दिया जितना मेरे base है पूरा area को मैंने stone foundation लगाता गया काफी जदे देर तक stone foundation लगाते लगाते मैंने इससे complete कर दिया और अब भी देख सकता हूँ पूरा मेरा जो base है उससे मैंने stone foundation से fill कर दिया उसी के साथ मैं इधर stone walls पर place करता गया क्योंकि मेरे को पता है यहाँ पर काफी सारे rides होते है दिखो वैसे तो मेरे को उनसे उतना ज़्यादा दिक्कत तो है नहीं क्योंकि वो जब भी आते मेरे से pit करी जाते है लेकिन फिर भी basic security के लिए मैंने इधर walls place कर दिया उसी के साथ रात भी हो चुकी थी तो मैंने इधरी एक bed बना कर अराम से सो किया था फिर सुबह उटकर मैंने इस walls को पूरी तरीकी से complete कर दिया हाँ मेरे को पता है थोड़ी सी टेडे मेरे जैसा है actually मेरे को ना अपने foundation थोड़ी सी height में बनाना चाहिए था तब काफी अच्चे से बनता लेकिन फिलाल भी ठेक ही है क्योंकि मेरे जितने भी base है न वो almost cover हो चुका है वैसे भी मैं जो भी चीज़े है न वो base के अंदर ही build कर सकता हूं तो वो अतना फरक नहीं पड़ेगा लेकिन मैं समय के साथ साथ इसको भी और बहतर बनाता रहूँगा तो अभी सबसे पहले मेरे को यह तर पल्बेट्स बनाना है ताकि मेरे pulse अराम से सो सके लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि इस पर मैं फ्लूपी पल्बेट्स बनाऊं लेकिन मैंने अल्रडी लाज पल्बेट्स भी अनलॉक कर चुका हूँ इसके लिए high quality close से है जो थोड़ी सी मुश्किल है मिलने में यह बिल्ट करूँगा तो मेरे जब huge pulse है न वो भी अराम से सो पाएंगे तो मैंने सोच लिया कि इस बेस में मेरे को सब कुछ एकदम बढ़िया बनाना है तो उसके बद मैंने इधर एक रंच बना दिया उसके साथ मैंने एक सिब्लिक्स को इधर काम करने के लिए रख दिया यह मेरे को high quality close generate करकर देगा उससे मैं आराम से large bets बना पौँँगा उसके साथ मैंने इधर production assembly line 2 भी build कर दिया था मैंने सोच लिया कि इस space को मैं crafting के लिए बनाने वाला हूँ उसके साथ कुछ बड़िया बड़िया structures को build करने के लिए crafting की बाट साथ तो अनुबिशी है अनुबिस तो मेरे पास बहुत सारे थे तो मैंने इधर काफ़ी सारे अनुबिस को रख दिया काम करने के लिए फिर मैंने production assembly line में nails craft करने के लिए लगा दिया वैसे तो मैं जादा नहीं बना पाया सिर्फ चारी बना पाया I think यह काफी ज़्यादा समय लेने वाला है पूरे 15 pulverts बनाने में तो समय तो लगेगा ही और मेरे पास यह siblings एक ही है और यह काफी कम generate कर रही है तब ही मेरे को एक idea आया कि अगर मैं और ज़्यादा सिप्रिक्स इधर रख दूँगा तो मेरे को वो भी close generate कर कर देंगे लेकिन इतनी समय से मैं तो भूली चुकाऊं कि मेरे को इधर एक feed box भी build करना है और मेरे सारे पल्स काफी ज़्यादा hungry थे तो उनके लिए मेरे पस जो food है उनका मैंने दे दिया खाने के लिए उसे के साथ यहाँ पर मैंने एक spear assembly line 2 भी बना दिया वैसे तो इसके बिना पालवर्ड है इन्हें मतलब spears के बिना क्यूंकि उसके बिना तो हम कोई पल को catch ही ने कर सकते हैं और थोड़ी तेर में सारे के सारे अनुविस मिलकर इसे build भी कर दिया फिर मैंने weapon assembly line भी build कर दिया तो मेरे इसबसे जो भी assembly line है उन सारे को मैंने अभी build तो कर ही दिया तो अब से मेरे को इधर crafting करना है तो सारे चीज़ा इधर ही है उसके बद मैं आचकों को siblings को catch करने के लिए मेरे बेस में काफी सारे pulse को सोने के लिए bed भी नहीं है तो मेरे को large beds बनाना है और ये यहाँ पर काफी सारे spawn होते है तो थोड़ी देर धूनने के बाद finally ये siblings तो मेरे को मिल चुकी है फिर मैंने इसको धनादन shotgun से काफी ज़दा damage दे रहा था तो अभी ये काफी ज़दा low हो चुके तो मैंने जिल्दी से अपने pulse फिर फेक दिये से catch करने के लिए और luckily इसे मैंने catch कर लिया फिर तभी मेरे को एक ice dungeon मिला और मैंने देखा कि ये तो level 45 वाला है I think ये काफी ज़दा hard fight होगा लेकिन मैं अंदर चला गया था क्योंकि मेरे पास तो frost alien है फिर मैं जैसे ही अंदर गया मेरे को एक निया पिल मिला है उसे मैं catch करने के लिए अपने pulse fire को उससे पहले ये frost alien उसे मार दिया था लगिलिए इधर एक और है तो इससे पहले frost alien उसे मार दिया मैंने उससे काफी ज़दे low करकर pulse fire fake दिया उसे के सब मैंने frost alien को भी अंदर ले लिया नहीं तो ये एक ही जटके में मार देगा ये तो बाहर आ गया तो मैंने और थोड़ी सी इसको shotgun से damage दिया फिर इसे catch करने के ने अपने pulse fire fake दिया लेकिन ये भाई सबको तो उतना जिल्दी आना ही नहीं था तो ये वापस बाहर आ गया तो और थोड़ी से मैंने handgun से damage दिया इस तरह कि इसे थोड़ी दिर करने के बाद finally इसे मैंने catch कर लिया और मेरे को याद आए कि ये तो वही चिप कलिया जो आग चोड़ता है ये शायद उसका updated version है ये ice चोड़ता है थोड़ी से आगे जाने के बाद इदर तो मेरे को कुछ पलगर्स मिल चुके थे मैंने तो frost alien को छोड़ दिया उन्हें attack करने के लिए और एक ही बार में सारे के सारे पलगर्स को इसने एक ही बार में मार दिया था बहुत ताकतवर है अभी तो मैंने इसका attack enhance कर दिया तो और भी बहुत ताकतवर हो चुकी है फिर मेरे को यहां पर एक chest मिला चिसमे से मेरे को giga spears मिले थे मैंने सोचा कि यह क्या मेरे को मिल गया भाई फिर और थोड़ी से आगे जाने के बाद इधर मेरे को एक ओर chest मिल चुकी थी तो उससे भी मैंने open कर दिया लखीली इधर से मेरे को एक gold की मिल चुकी है इसकी से तो मैं gold chest को खोल चकता हूँ यह काफी अच्छी बात है फिर मेरे को इधर तो कुछ नया pulse मिल चुक है लेकिन इनके बाल तो इससे भी बड़े थे इनका जिरवाली बड़े नहीं है इनका attack पर काफी ज़्यादा high damage करता है इनोंने पूरा मेरे को जमा दिया और बहुत तगड़ा damage भी दे रहे थे मेरे को में तो यह चीज देखकर इन लोगों से भाग गया यह लोग तो उस फ्रॉंस्ट इलियन की तरीके से attack कर रहे बहुत ज्यादा damage दे रहे यह लोग तो लेकिन जैसे तेसे करकर एक को तो फेल करने के लिए लेकिन यह लोग इतना जल्दी कहां मानते है थोड़ी देर पर फेकते रहने के बद फाइनली से मैंने catch कर लिया मैं सच में बोल रहा हूं इस डंजन में मैं बहुत सभी से गूम रहा हूं लेकिन अभी तक मिला ही नहीं है मिलको समझ में नहीं आ रहा भाई य इनको catch करने के लिए आया है वही चीज मैं बूल चुका हूं उनमें से एक को मैं लोग करकर पल्स फिर फेक दिया catch करने के लिए लेकिन यह लोग तो मेरे उपर ही काफी जद अटेक किये थे और मेरे को आग लग गई यह तुम लोग ice वाले हो या फिर fire वाले हो एक जमा भ फिर तभी मेरे को एक चेस्ट में लेती है तो उसे मैंने open कर दिया और उधर से मेरे को asphalt rifle का symmetric मिल चुकी है जिसका मतलब अभी मैं asphalt rifle को craft कर सकता हूं भाई यह गन काफी जदा powerful है और मेरे को ऐसे ही एक chest open किया और मेरे को मिल चुकी है इधर तुम लोग देख सकतो लेवल 45 पर यह unlock होती है asphalt rifle I think इसका bullets को भी मेरे को unlock करना पड़ेगा तब ही मैं इन bullets को भी craft कर सकता हूं आरे मेरे को तो gun मिल गया है लेकिन मैं bullets क्राफ्ट नहीं कर सकता हूं यह तो काफी जदा बेकर की बात है लेकिन तब ही मेरे को याद आए कि इधर कुछ wandering traders रहते हैं उन में से एक bullets भी बेचता है लेकिन मेरे को यह चक्क करना है कि asphalt rifle का bullets भी नहीं फिर मैं उससे जाकर बात किया और मीने देखा कि बाइए asphalt rifle का bullets भी तो अभी तो मैं खूशी-खूशी अपने base में आ गया फिर मैंने देखा कि इस asphalt rifle को craft करने के लिए क्या क्या चीज़े चाहिए वो भई सब इसको तो बहुत सरे चीज़े चाहिए से craft करने के लिए अभी तो फिलाल मेरे पस एक भी नहीं है फिर मैंने जो siblings को पकड़ कर लेकर आया उनको मैंने अपने base में रख दिया काम करने के लिए अभी ये भी मेरे को high quality clothes generate कर कर देंगे उसके बाद मैं अपने दूसरे base में आ गिया ताकि मेरे को जो भी चीज़े चाहिए उस weapon बनाने के लिए वो सारे चीज़े मैंने इधर से ले लिया उसके बाद मैं अपने तीसरे base में आ गिया जहां पर मेरे को बहुत सारे refiningers मिलते है तो इधर मैंने काफी सारे refiningers को smelt करने के लिए रख दिया और तो और चेस्ट में मैंने refiningers भी रखा था तो उससे मैंने ले लिया मैंने देखा कि इधर तो बहुत सारे coal है इन लोगोंने mine करकर already रखे थे तो इससे मैंने collect कर लिया फिर मैंने अपने breeding base में आकर इधर smelt करने के लिए रखा दिया दो जगा पर smelt होती रहेगी तो मैंने को और जल्दी से भिल जाएंगे इंगेट्स काफी दियर तक चीज़े collect करते रहने के बाद finally मैं अपने base में आ चुका हूँ मैंने देखा कि इधर तो और भी कुछ चीज़े चाहिए मिरको इससे craft करने के लिए तो मैंने production assembly line में carbon fibers को craft करने के लिए लगा दिया यह शाहिद lucky पर ले अगर मैं इसे catch कर लूँगा तो काफी बढ़िया होगा तो मैंने जल्दी से अपने spear fake दिया ऐसे मने catch करने के लिए लेकिन तब ही यह तो बाहर आ गया और मैं इसे थोड़ी से low करना चाहता था लेकिन गल्दी से मैंने इसे मार दिया मेरे को तो लगा यह थोड़ी से damage लेगा लेकिन यह तो मर गई इसे पकर लेता तो काफी अच्छा होता फिर काफी ज़दा ढूणने के बाद यह हाथी मेरे को मिल चुका है इसके मारने से ही हमें high quality oils मिलते हैं अभी तो यह काफी ज़दा low चुका है तो मैंने जल्दी से अपने pulse beer फेक दिया से catch करने के लिए मैंने तो एकदम ultra spear फेक दिया और यह एक ही भर में catch हो गया ओके इधर से तो मैरे को 8 high quality oils मिल चुके I think मेरे को 50 चाहिए होगा तो अभी तो मेरे को काफी सरे हाथियों को मारना पड़ेगा लेकिन इधर मेरे को समझ में नहीं आ रहा एक भी हाथी मेरे को दिखाई भी नहीं दे रहा तो मैंने जल्दी से उसे काफी ज़्यादा low करकर catch कर लिया वैसे तो इसको मैं इसलिए catch कर रहा हूँ क्यूंकि मैं इसे पल्मा चेंटन को बेज सकता हूँ और high price में बेज सकता हूँ उसके बद मैं वापस अपने base में आ गया और इन polymers को craft करने के लिए लगा दिया finally assault rifle को मैंने craft कर लिया और इसका damage to 400 है भाई अभी खेल में मज़ा आएगा most powerful weapon जो मेरे को मिल चुकी है भाई ये rifle तो सच में बहुत ही ज़्यादा epic है actually ये मेरे को level 45 है मिलेगी अभी मेरे तो 42 level C है वैसे तो ये pumping action gun भी मेरे को इसी तरीके से symmetric मिली थी और मैंने उसे craft कर लिया और ये assault rifle भी मेरे को इसी तरीके से मिल गई ये तो काफी ज्यादा अच्छी बात है फिर मैंने चेक कि इधर में क्या bullets भी craft कर सकता हूं और मैंने देखा कि इधर में bullets तो craft नहीं कर सकता हूं बस यही एक दिक्के ते इसका मैं bullets craft नहीं कर सकता हूं जब भी बुलेट्स खतम हो जाएंगे मेरे को हर बार खरीदते रहने पड़ेगा उसके बद इन्हेंने काफी अच्छे से क्लोट्स जेंडरेट कर दिया तो मैंने इधर बहुत सरे पल्बेट्स को प्लेस कर दिया था ये देखो कितने प्यार से सो रहे एकदम अराम से भाई तो हवे में क्यों सो रहा ये इतना अच्छा बेड में बनाए तो हवे में क्यों सो रहा मेरे को समझ में नहीं आ रहा ये एकदम लेट के अराम से सोना ये देख अनुबिस कितना अच्छे से सोया है फिर लगता है यह ऐसा ही सोता है यह यह सोते होगे कितना जड़ा प्यारा है कितना अराम से सो रहे मिचरे पूरा दीन खाम करकर ठक गए वो कि इनके लिए मैंने फुट भी अच्छे से रख दिया तो अभी तो अपने सारे पल्स एकदम अराम से सो रहे थे तो इन्हें देख चाहिए थे प्यूर कार्स मेरे को अधिक करना है और वहापस पॉलीमर्स को भी कलट करना है तो फूर कार्स में को इदर आइस बाइयो में मिल जाएका तो शिवत ये है कि इससे मारने से मेरे को 20 high quality oils मिल चुके है शायद ice value को मारंगो तो जादा मिलेगा फिर थोड़ी से आगे जाने के पाद ये हाथ है तो मेरे को वापस से मिल चुका था तो इससे मैंने attack कर दिया तो अभी तो ये काफी जदर low हो चुका है तो मैंने जिल्दी से अपने pulse फिर फेक दिये से catch करने के लिए लगी ये पहली spear में ही capture हो जाता है ये गजब है वैसे तो लेकिन इस बार तो मेरे को सिर्फ 10 high quality oils से मिले थे मेरे को तो लगता कि मैं capture करूंगे तो मेरे को कम मिलेंगे फिर मेरे को एक और मिल गया इससे मैं catch करना चाता था लेकिन गलती से मैं खोदी मार दिया काफी चारे चीज़े collect करने के बद मैं अपने बेस में वापस आ गया और polymers को craft करने के लिए भी लगा दिया थोड़ी दिर में ये craft हो चीके थे तो मैंने circuit boards को भी craft करने के लिए लगा दिया इधर मेरे को बार बार इनके लिए food रखना पड़ समुंदर में राजा बनकर गुमता था अब इधर काम कर रहा अपने बेस में चलो अच्छा है उसके बाज में ही मैंने इधर electric kitchen को भी place कर दिया और बस थोड़ी दिर में सारे के सारे अनुविस मिलकर इसे complete भी कर दिया था मैं इस electric kitchen को इसलिए बनाया थाकि मैं salad बना सको क् जल्दी काम करते रहेंगे लेकिन इसे craft करने के लिए मेरे पास tomato भी नहीं है और lettuce भी नहीं है शायद मैंने इन दोनों चीजों को technology points में unlock किया भी नहीं होगा हाँ ये देखो ये tomato को मैंने unlock किया ही नहीं है तो इसे मैं unlock कर दिया है और lettuce को मैंने already unlock कर चुका हूँ इसके बा अगर मैं यह दर और plantation place करूंगा तो मेरे को और भी जल्दी जल्दी मिलेंगे लेकिन उसे place करने के लिए मेरे को pulp fluid शायत है उने collect करने के लिए मैं चलते हुए मचलियों को मारने के लिए उसे के साथ मैं अपने rifle को भी test कर रहा था कि यह कितना ज़्यादा damage दे रहा और मैं नहीं देखा कि मैं बस click कर ही रहा हूं उतने में यह मर भी जा रहे है यह रेफल तो काफी ज़्यादा घजब है मैं बस एक बार click कर रहा हम पूरे के बर वह लो हो जा रहे है यह गन तो सच में epic है तो उसके बद मैंने काफी सारे इन मचलियों को मारा कुछ को तो मैंने catch भ से लगा दिया क्योंकि अभी तो यह salad बनाने में और ज्यादा समय लगेगा तब तक यह berries कहा सकते हैं फिर तभी मैंने देखा कि इदर तो mission completed बोल रहा है और पल बॉक्स अपग्रेड भी available है तो मैंने जल्दी से चेक किया अपने पल बॉक्स में और इदर मैंने देखा कि अपने बेस को मैं अपग्रेड कर सकता हूं तो मैंने जल्दी से अपग्रेड कर दिया और तभी मैंने देखा कि लेवल 18 का भी मैं अपग्रेड कर सकता हूं तो उससे भी मैंने कर दिया और तो और मैं लेवल 19 का भी बेस अपग्रेड कर सकता हूं तो मैंने जल्दी से अप उसके लिए थोड़ी सी लेवल सब करना पड़ेगा मेरे को फिर देखते हैं देखते हैं रात हो चीकिती और सारे पल्स एकदम आराम से सो रहे थे तो मैं भे उनके पाजों में आराम से सो गया था देखो सोनों काफी important है तब हम और अच्छे से काम कर सकते हैं फिर सुबह उटकर मैंने देखा कि ये जोर मंटेड इदर से क्या कर रहा है भाई ये तो इदर से उदर पानी डाल रहा है ये क्या कर रहा है तो मेरे को काफी चादा गुसा आ गया तो मैंने उसे एक ही बार में अपनी बाई हाथ से उसे उटा लिया था फिर उसे मैं इदर पानी डानने के लिए फेक दिया था काम चोर साला तो गाइस अभी तुम लोग देख सकते हो मेरा बेस कैसा है तो अभी इदर तो फार्मिंग भी काफी अच्छी से हो रही है एक तरफ अपने पल्स के लिए मैंने एकदम काफी लग्जरी वाला बेट्स भी प्लेस कर दिया है इदर ये लोग काफी अच्छी से अराम से सो सकते है और उसी तरीके से इदर मैंने क्राफ्टिंग करने के लिए भी सारे असेम्बली लैंस प्लेस कर दिया तो अभी ये बेस काफी अच्छी से और्गनाइजड है हाँ लेकिन उतना बढ़िया नहीं है और भी इसे मैं बढ़िया बनने वाला हूँ आगे जाकर इसे और भी बहतर बनाता जाओंगा उसके बद मैं अपने ब्रीडिंग बेस में आ गया फिर मैं उसे कैच कर लूँंगा लेकिन ये तो पूरा ही मर गया फिर मैं तीसरे बेस में चला गया और इधर भी काफी सारे डिफेजडिंगर्स मेल्ट हो चीकिते हैं उनने मैंने कल्रट कर लिया और वापस से स्मेल्ट करने के लिए लगा भी दिया दो जगा स्मेल्ट होते रहेंगे तो मेरे को और भी जल्दी जल्दी रिफाइडिंगर्स मिल जाएंगे फिर इतनी टाइम के बाद मेरे को याद आया कि मैं फ्रोस्टेली नॉक को ब्रीड कर सकता हूँ और ये चीज में कैसे भूल गया मैं खुद भी नहीं जाता हूँ तो मैंने जल्दी से हल जैपरे और फ्रोस्टेली नॉक मिल जाएगा और इधर केक्स भी कुछ मेंने कुक करके रख दिया था तो अभी ये अराम से ब्रीडिंग कर सकते हैं इन दोने ने तो ब्रीडिंग भी स्टार्ट कर दिया अभी थोड़ी दिर में बस अंडा भी आ जाएगा देखो अंडा तो आ जाएगा लेकिन इंक्यूबेट करने में जादा समय लगेगा तो काफी चाते तेर तेक मैं इधर इंतजार करता रहा तब ही इन लोगोंने अंडा भी आल्लमोस्ट अभी देनी वाले हैं ओके इने नो तो अंडा भी दे दिया तो मैंने जल्दी सुसे कलेट कर लिया और इंक्यूबेट होने के लिए रख दिया था जिससे मैं Ultra Spears को craft करने में काम हाईगा वसी के साथ मैंने दिखा कि इदर काफी सारे salat को मैंने cook करने के subjected लगाया अभी ये cook होच की थे तो उने मैंने collect कर लिया और वापस cook होने केके लिए लगा दिया था अगले दिन मैंने काफी सारे हाथियों का मारा क्योंकि मेरे को हाई क्वालिटी ओई शाहिए थे फिर मैं काफी जाद एक्स्प्लोर करते करते मेरे को एक ऐसी जगा मिले जो काफी जाथ एशिंट जैसे था इदर देखो नीचे जाने का रास्ता भी है पता नहीं क्या किया सारे चीज़े है इदर उदर मेरे को एक चेस्ट म पूल पता नहीं है सिमिंग पूल या फिर क्या है उदर कुछ पल्स तो नहाई रहा है लेकिन अगर सच में पूलू यह जगा तोड़ी से मिरको ऐसा लग रहा कि कोई मंदिर है इदर देखो पानी का फ्लोटिंग है पता नहीं कुछ तो मतलब कुछ तो है काफी जदा एश आधर कुछ हो और रहा था लेकिन तब इदर मैं को इनको कुछ थे लेकिन यहाथ है लेकिन अभी तक मैंपर नहीं तो मैंने जल्दी से आपकड़ने के लिए चला गया में तो इसे हैंड गन से काफी ज़दा डैमेज दे रहा था एक को मैंने काफी लो कर दिया फिर मैंने जल्दी से अपने पल्स फिर फेक दे क्याच करने के लिए लेकिन ये इतना जल्दी कहां मानने वाले थे ये तो वापस आ गया फिर मैंने दोनों को अपने पल्स फिर फेक दे क्याच क करने के लिए लेकिंन लोगों को पता यह इतना जल्दी पकड़ा हाथ ना carta इतना जल्दी पकड़ा में आते हैं तो फाइन Ensuite काफी जादा कंट लो करने के बाद उसे मैं कर लिया एक देड़ु आखिए यहेरन तो मेरे को वापस से मिल चुके है लेकिन इनstop कैच करूं उससे पहले ये फेलेरियस ने इसे मार दिया और कभी-कभी मेरे को लगता कि ये फेलेरियस तो कुछ जादा ही श्ट्रॉंग है फिर उसके बाद मैं इनमें से एक टावर के ऊपर चड़ गया और मैं चेक कर रहा था कि एक्चल में ये क्या है वैसे तो ये जगा द लिए मस्ट्रेस के बुल्सरों को बेस दिया था तो बहुत सारे पंदी के बाद में this affiliate के निए श्री रिए फिर ने आफ रॉड़ के पास को गॉր्ट से घ 설ге और मैं काफी सारे पूल्सरों फेस defended हैड़ SUS बिदे बीडिंग बीस में आया और इद्धे देखा तो यह अंड़ा इंकुबेट हो चुका है तो मैंने चल्दी से उसे इंकुबेट कर दिया और तभी मेरे को इदर फ्रोस्टेलियन नौक मिल चुका है और वी मैंने काफी सारे अंड़े इस चेस्ट में रखे थे तो मेरे पस लेज़ेंड है वह अच्छी बात है और वी डों किल मिले है यह अच्छा है वैसल में सच में वन हो देखने में फ्रोस्टेलियन नौक ज्यादा अच्छा यह फिर फिर फ्रोस्टेलियन ज्यादा है यह पूरा चाला है दय Спार्ण टोड़िसे भी और इनकुड़ी बीकिट लिए नौक मिल चुका है उसी के साथ मेरे लेवल से भी 43 हो चीके थे फिर मैंने वापस से इधर एक और अंडे को इंकिपेट होने के लिए लगा दिया इन में से एक फ्रॉस्टेलियन को मैंने अपने में बेस में लगा दिया क्योंकि इसका हार्वेस्टिंग लेवल 4 है तो बहुत ही जिल्दी हार्वेस्ट करेगा चलो फिलाल इस फ्रॉस्टेलियन को काम करने देते हैं क्योंकि अभी इसे में लेगर फाइट करने के लिए नहीं जा सकता हूं क्यूंकि इसका काफी लेवल कम है फिर मैंने स्टाट पॉइंच को यूज कर दिया हेल्थ इंक्रीज क करने के लिए अभी क्याना में काफी सारे हाई लेवल पल्स से फाइट कर रहा हूं और मेरे को बहुत ही आराम से मार दे रहे थे तो हैल्थ काफी जदा important है उसे के साथ मैंने technology points से hyper shield को unlock कर दिया फिर मैंने देखा कि इधर तो मैं जॉर्मेंटेड इगनेस का saddle बना सकता हूं फिर मेरे लेवल जो 44 हो जाएंगे तो मैं legendary spears को भी unlock कर सकता हूं तो यह काफी अच्छी बात है फिर उसके बाद रात में मैं चला गया एक level 50 boss को मारने के लिए वैसे तो एक नहीं दो को थोड़ी सी ढूनने के बाद ये मेरे को मिल चुके paladius और necromas मैं रात में इसलिए इनसे fight कर नकला है क्योंकि paladius सो जाता है necromas तो dark बले तो वो रात को सोता नहीं है तो इसी वज़े से मैं अभी आया हूं क्योंकि अभी मैं एक-एक सा fight करने वाला हूं अभी मैंने necromas को aggro कर दिया है बस उसको थोड़ी सी दूर लेकर आते हैं नहीं तो fight करते करता अगर paladius जाग गया ना तो फिर दोनों से fight करना पड़ेगा ओके ये अभी आ चुका है तो frost alien को मैं base देता हूं अभी यार मेरे को cold क्यों लग रहा अरे मैं तो cold का armor ही पहना ना लगता मेरे को टी शेट भी पहनना पड़ेगा चलो ठीक मैंने पहन लिया ओके ये दोनों काफी अच्छे से लट रहे लेकिन विकर की बात यह ही कि इसने frost alien को आग लगा दिया इसको जब आग लग जाता न इसे जमा भी दिया लेकिन मेरे को इसे सुबहा होने से पहले मार देना या फिर पकड़ लेना है ने तो पलेडियस भी आ जाएगा अब यह मेरे पीछे किम पड़ गया वह बहुत जादा भागना पड़ेगा बची गया जैसे देसे बची गया अरे मैं इधर legendary boss से फाइट क कम नहीं हुआ है अरे यह चला गया ओ भाई अरे फ्रॉस्टे लें तो आजा तो अगर एटक करें तो जल्दी से इसका हेल्थ कम कर और दूसरी तरफ में भी इसको दनादर बुलेट्स की परसात कर रहा हूं उसी के सब्सक्राइब को फूट भी खिला दिया ताकि इसका हेल हो सके फिर मैंने देखा कि निक्रमेस तो गाइब हो गया और थोड़ी से धुनने के बाद भाई इधर ही है मेरे को लगा यह वापस से चला गया बढ़िया तो इसे काफी अच्छे सा जमा दे रहा अब यार यह बार बार चला क्यों जाता फाइट के बीच में एक नंबर का डरबोक है चलो ठीक है मैं थोड़ी से फेड कर लेता हूं रिजन रेट पी होते रहेंगे अभी बस सुबह होने ही वाली है लेकिन अच्छी बात यह है कि पहले डियस अभी भी सो रही है तो इसे और थोड़ी से दोर लेकर आते हैं अभी बस आकरी मौका है मेरे पास इसमें धितना कम देमेज हो रही है और यार यार यह भार बार फाईट के भी से भाग की हिन जाता है तो चुका है वैसे तो मिने निक्रमस को काफी सारे बुलेट्स मौरा वहाब ही मेरे पीचे ही आरहा है बस पलेडियस नहीं आए और कुछ नहीं चाहिए वह के लगता है आ चुका है हाँ पालेडियस आ चुका है ओ भाइस अब यह तो मेरे उपर एटेक भी कर रहा है अभी मेरे को नहीं लगता कि मैं इनको पकड़ पाऊंगा क्योंकि फ्रॉस्टेलियन के आदी हल्थ आल्रेडी खतम हो चीकिए अभी इन दोनों से फाइट करना है तो यह मुश् ट्राकिंग मिसल्स मेरे पीचे चोड़ दिया मैं भाग रहा हूं फिर भी मेरे पीचे नहीं चोड़ रहा है उसके पाइट मैंने अपने पल्स फिर फेक दिए से कैच करने के लिए लेकिन इसके उपर तो कुछ असर ही नहीं हुआ अभी तो बहुत जादा हेल्थ बागी है आदी ही कम हुई है मेरे रेफल के बुलिट्स बहुत जादा कम हो चिके तो फिर मैंने शॉट गन से इसे एटक कर रहा था तब भी पलेडियस मेरे उपर एटक कर रही थी लेकिन जैसे तेसे उसके एटक से में बच निकला यर पलेडियस को छोड़ो इस निक्रोमस को एटक करते हैं इसको और थोड़ी सी लो करकर अगर पकर लियाना तो काफी बढ़िया होगा मैं इसको बहुत सारे बुलेट्स में मार रहा हूं और साथ में यह भी चेक कर रहा हूं कि क्या यह कैफ्चर हो सकता कि नहीं मैं पल्स फिर फेक रहा हूं लेकिन इसके उपर तो कुछ चलना फैसे आशे नहीं है यह फरोस्स तरिन कव दो पहल थी जृब व्युक्त कर लिया है की जयक्तों था हुआ यह सब्षक ideal से मेरे और उब चैनल paling इसच्वाटव अब इस शायद यह कुछ कर दे काफी सरे पल्स को ब्रीड करने के बद तो आया कुछ तो कमाल कर ओ भाई सब इन लोगों ने ज्यादा कमाल कर दिया अभी अनुबिस तू तो कुछ कर दे बस थोड़ी देर यह एटक करते रहेंगे न तो फ्रॉस्टिलियन रीजनरेट हो जैसे तेसा में बच गया हूं मेरे को ना निक्रोमस के ऊपर ही टार्गेट करना है क्यूंकि एक मर जाएग न तो दूसरे के ऊपर मारना आसान होगा क्यूंकि एक भर में दो लेजन्ट रिपल्स से लड़ना तो काफी मुश्किली होने वाला है वैसे इसको में तीन अजार हिस्पी तक लेकर आचको और बस थोड़ी दिर मेरे को अरे अरे यह ट्राकिंग मिसल्स कैसे चोड़ दिया भाई सब बच गया जैसे देसा आइटिंक और बस इसे हजार हेल्थ डाउन करना है उसके बद मैं इसे एटेक कर दूंगा मेरे मतलब मैं स्पीर फेकर इसे क्याच करने लग जाओंगा अभी फ्रॉस्ट एलेन थोड़ी सी हेल्थ रीजेन रेट हो चीकिए अभी फ्रॉस्ट एलेन मर भी जाए कोई फरक नहीं है क्योंकि मेरे को इसे पकड़ना है कैसे भी करकर इतना ज्याद लोग कि हमेने चलो बढ़िया है फ्रॉस्ट एलेन तो काफी अच्छे से एटेक कर रहा और जमा भी रहा साथ में बस और थोड़ी दिर इसे मेरे को एटेक करना है जैसे यह 2000 से नीचे आजागा ना मैं पल्स फिर फेक में स्टार्ट करता हूँ भाई सब्सकर ने कहां पर गुम रहा इधर तो यह जिर्फ निक्रोमसी है वह सब्स मेरे पर अटेकर ओपाई बच गया लगता है लेडिया सारे तु कहां से आगया वह भाई वह भाई सब इसने तो बरको जमा दिया यार अभी मेरे सब्सक्राइब कर दिया यार यह तो हद हो गया हमेशा आकरी बार ही क्यों मर जाता हूं जब वह काफी जदे लो आता है मैं पकड करने का समय आता है तब ही यह लोग मेरे उपर इतना भाईंकर तरीके से क्यों एटक करते हो इतने देर से मुश्किल से उसे फाइट करता गया लेकिन फिर एक ही समय में उसने मेरे को काफी असनी से मार दिया अभी मैं क्या बता हूं तुम लोग को और उपर से यह जगा इत एक ऐसी चीज़े बिल्कुल भी पसंदने बिल्कुल भी ने वह यही है इतना मैंने इन लोग का हेल्थ कम किया लेकिन वह पस से रीजेनरेट हो चुके है अब भी उपर से मेरे उपर एग्रो भी हो गए देखो एक चीज तो क्लियर है यह सिर्फ फ्रॉस्टेलियन के छोड कर सकता हूं लेकिन अभी मेरे को एक चीज़ बहुत ही जदा बुरा लगता है बहुत ही जदा मैंने उतना देर से उन से फाइट कर रहा था और सारे अटेक्स को भी मैंने डॉस करता गया लेकिन फिर भी पता नहीं उन लोग कैसे आखरी में बस चैप्पी में पकड़ नही कर दिया मेरे को उदर कुछ चेस्टों में से लाच्षोल मिल चुके थे तो उसे मैंने यूज कर लिया इसका हेल्थ इंक्रीज करने के लिए फिर में ने देखा कि मेरे पास तो बहुत सारे स्मॉल सोल्स है तो मैंने उसे यूज़ कर लिया अपनी फिलेरियस को और जद़ increase करने के लिए इसका attack तो कफी अच्छा ही है defense अच्छा होगा तो और भी बढ़िया हो जाएगा फिर उसी के साथ मेरे पास और भी थे तो मैंने उसका health को भी increase कर दिया 21% health 21% defense मैंने increase कर दिया फिर मैं attack को भी increase करने लग गया लेकिन तब भी बहुत सारे लोगों ने मेरे base में raid कर दिया इन लोगों ने वो भाई सब यह लोग क्या क्या धमागा मचा दे रहा है यार शायद यह सारे pulse low level वाले है इसलिए इतने देर लग रहे हैं इनसे fight करने वाले तो मैंने जल्दी से अपने frost alien को छोड़ दिया इनके उपर attack करने के लिए यह अकला ही काफिया उन सब को मार देगा फिर थोड़ी ही देर में उसने सब को मार भी दिया और raid खतम हो चुकी थी फिर उसके बद मैंने falerius attack को भी 21% increase कर दिया सब कुछ इसका मैंने 21-21 increase कर दिय तो अभी यह भी काफी जदा strong हो चुका है मैंने falerius को इतना जदा health enhance इसलिए किया क्योंकि अभी मैं frost alien से fight करने वाला हूं पिछली बार मैंने notice कि काफी अच्छे से frost alien को damage दे रही थी तो इसलिए मैंने उसका health और भी जदा increase कर दिया तो guys अभी fight को start करते मैंने उसे attack भी क कर दिया यह गुद्धर उतना दूर क्यों जहा रहा है फाइट करने के लिए हैं इदर करो ना लगता है यह मेरे पीछे आ रहा था ओक अभी मैं नीचा आ गया हूं यह मेरे पीछे पढ़ गया दिको बड़ी अटक मत करना चलो बढ़िया है इसका attack तो मैंने जैसे तेसे कर कर डॉज करता गया लेकर अच्छे बात यह है कि इसको आग लग गया यह काफी अच्छा है तो अभी यह काफी ज़्यादा डैमेज ले रहा अरे आग बंद क्यों हो गया अभी तो यह मेरे पीछे बढ़ जाती तुम क्या कर रहे उससे लड़ो ना अभी यह तो वापस से चलत बढ़ बढ़ेगा चलो बढ़्या वापस से इसको लाग गया इसी तरीटके से से यह अगरगाते रहना अरे मेरे पीछे बढ़ इयूड़ा गभात से डिक में इने यह बने ज़्यान अंगब णकल जा रहा है वह सब इस तुम आटक कर देरें हूँ से काफी यह खश्य बार बार यह आईस वाली मेंसल मेरे पीछे क्यों जोड़ी देता है ओ भाय सब इसने जमा दिया उसे यहर मैने स्टिंग उदर भी तो कुछ नहीं किया कम से कम इदर तो कुछ कर दे तो काइस काफी ज़्यादा देर तक मैं इससे फाइट करता गया और तुम लोग देख सकतो वह इसका आदि हेल्थ मेंने डाउन कर दिया है और फेलेरियस काफी अच्छी से इससे एटक भी कर रहा है बस इसी तरके से और थोडी देर मेरे को इसे अटेक करना है लेकिन मेरे को जादेतर इसकी एटेक से बचके रहना है मैं अटक करो नहीं करो कुछ फरक नहीं पड़ तो है चलो ठीक है भाइज वाइज दे रहा था लेकिन तभी इसने आइस वाली मिसल्स वापस से मेरे ऊपर छोड़ दिया वो भाई यह वाली अटेक ने यह भाई साफ भाई बचा दिया शील्ड ने जैसे देसे बच गया ने तुम्हें मरहें जाता भाई यह मेरे पीचे क्यों पढ़ गी यार फेलेरियस कहां गया यार फेलेरियस कहां पर गया था यार बेकार में यह इतना देर से यह मेरे को मार र आटक करना है इदर आना नहीं है इसे अभे भाग कहां जा रहा इदर आ तेरे लिए तो क्यां फेर्स लगाया मैंने मेरो को नहीं सबसे जएधा वह मुष्किल इसी को मारने में लगता है वह ज़्यादा फाइट करना पड़ता है चलो चलो ठीक है चलो चलो बढ़िया है यह नहीं नहीं ऐसे आग जाए बहुत देटी अध्याद आजए सब भाग क्या नहीं सबस्की है यह बहुत चलो इदर आजाए लाजा एधर आजा इदर आजा इदर आजए लाजा एक और आणा अरे क्या कर रहा है तो क्या फैसे लगा मैंने भाग गया यार वह बहुत चालाग होते हैं उनको पता है अगर इदर आएंगे तो आग लग जाएगे इसलिए वह आया ही नहीं देखर उदर चला गया तो का इस काफी जदा देर तक फाइट करते रहने के बाद अभी इसका है आलमोस 4,000 तक मैंने लेकर आ चुका हूँ अभी बस इसी तरीके से में और दो हजार कम करना ने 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 यह अटक ने यह बहुत जाद डैमेज आता है चलो बच चिका अरे मैंने डैमेज ले लिया क्या यार मैं कैसे डैमेज ले ले क्या उद्चिकिया उदर से उसने बहुत ज़्दा हाड है यार इसको बहुत ज़्दा है यह सबसे बेकार चीज़ है काफी ज़्दा है इसका एक बर में ट्राइक करता हूं क्या यह आजाएगा क्या ओके ओके पुक्त चार परसेंट आजा प्लीज आजा प्लीज आजा आजा आरे यह इतना जिल्दी आते ही नहीं है और इसी तरह किसे इसे लो करना पड़ेगा तब जगल मैं इससे पकड़ सकता हूं अरे यह तो मिरे को एटक करने के लिए आज़ा रहा वह भाई सब इसने डेमेज दे और बस थोड़ सा ही हेल्थ मिरे को इसे कम करना फिर मैं इसे पकड़ सकता हूं अब यह अधे बागना पड़ेगा जाना पड़ेगा जयासे बाग जहां अरे यार आग लग गया घंपर सला मेरे को ही मारने के लगा है जिल्दी से मैं Heat Armor पहन लेता हूँ, आग कम हो जानी चाहिए, भई ये आग तो पूगी जी नहीं रही है, ये बहुत ज़्यादा Damage बढ़ रही है मेरे को, पूगी जेल्दी से खाना खा लेता हूँ, ये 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 Camfair तो उससे कुछ ने किया, मेरे को ये Attack कर दिया, चलो ठीक ह कि मेरा हेल्थ काफी जदा लो हो चुका है फिर मेरे को लग गया कि अभी पल्स फेकना ही काफी अच्छा होगा नहीं तो मैं खुद ही मर जाओंगा तो मैंने पल्स फेकना स्टार्ट कर दिया लेकिन यह इतना जल्दी आगता कहां है भाई फेलेरियस अभी तुई कज कर दे मेरे पीचे बढ़ गए अटक करने के लिए काफी अच्छे टाइम पर मैंने इसे फेक दिया पल्स फियर आजा आजा अरे यार यह नहीं आएगा वह भाई सब इसने बहुत ज़्यादे डैमेज दिया काफी ज़्यादे लो कर दिया मेरे को भाई प्लीज आजा यार यह वह मैं मर जांगा भाई आजया आजा यार प्लीज आजए मने चला गया औरि आप धिया और आधी तो तो आपको क्या लग रहा है अगर मेरे बात कहूं तो इतना गुसा रहा है उसको कुछ भी नहीं किया भाई है लिग्ला धो अगलाश अब लुग अब यार्य मुऑक्राइब किया जाता है नियार्य नहीं कुछ नहीं तर oynट। आपसर रीजनेरेट हो चीकी है हर बार की तरीके से मेरे को नहीं लगता मैं इससे फाइट कर पाऊंगा एक तो इसका हल्थ इतना जादा होता है और इसको लो करने में बहुत समय लगता है और आखरी में यह पता नहीं कैसे मेरे को मार देता है मैं क्या बता हूं अभी अभी म मैंने production assembly में चेक किया कि gun powder में craft कर सकता हूं नहीं इदर में gun powder भी craft नहीं कर सकता हूं इसके लिए मेरे को sulfur चाहिए है अब मेरे को sulfur कलट करना पड़ेगा फिर मेंने इदर एक repair winch को build कर दिया मेरा armor पूरा broke हो चिका है तो उसको repair करना है तो मेंने अपने armor और helmet को repair कर दिया था assault refer भी काफी ज़्यादा damage हो चिक है उससे भी मेंने repair कर लिया लेकिन मेरा shotgun को repair करने के लिए मेरे पस कुछ चीज़े नहीं है polymers मेरे को चाहिए थे फिर उदर से में चला गया इस lava beam है यहाँ पर sulfur काफी ज़्यादा मिल जाता है तो में लग गया sulfur कलट करने में इदर से तब मैंने पूरा भैग बरकर sulfur को collect कर लिया फिर तब ही में ने देखा कि इदर एक statue है वैसे तो यह statue थोड़ी से मेरे को जाना पैचाना जैसा लग रहा है शायद यह मेरे को लग रहा है कि jet dragon हो सकता है हाँ यह jet dragon जैसा ही है इसको दिको almost वह ऐसा ही है jet dragon की जैसा ह वैसे तो इसका statue काफी बढ़िया बनाया है इन लोगोंने काफी अच्छा है मैं आपको तोड़ा सा एक hint दिया सकता हूं कि शायद मैं इस एपिशोड में इसे मार दूँ शायद यह तो मैं इसे मार दूँगा या फिर इसे catch कर लूँगा दोने में से कुछ तो शायद हो सक हो सकता है फिर मैंने मेरे बेस में आकर गन पावडर क्राफ्ट किया उसके बाद वापस मैं यहां पर आ चुका हूं सलफर का लिट करने के लिए तब भी मेरे को इदर एक डंजन दिखी यह तो लेवल 40 का डंजन है तो इसके अंदर में चला गया मैं जैसे उसके अंदर गय कर लिया तो उससे मैंने माइन कर लिया लेकिन तब ही कुछ सेंडिकेट लोगने वापस से मेरे उपर हमला कर दिया था मैं तो उदर से भाग कर थोड़ी से दूर आचिक हूं फिर मैंने वापस जब देखा तो वो सारे के सारे मार रहे गए उसके बाद इधर तो मेरे को कु इने कैच करना काफी ज़दा होड होते हैं इतना जल्दी पकड़ में आते ही नहीं फिर काफी जब प्रेयास करते रहने के बाद फाइनली इससे मैने क्याच कर लिया था यह मिनिगन वाली को तो मेने पकड़ लिया इसको अपने बेस में रखेंगे जब भी यह लोग हमला करेंगे ना तो इसी से फाइट करवाएंगे फिर फाइनली काफी जादा डूड़ने के अब बाद मेरे को यह बॉस मिल चुका है यह तो काफी आराम से स हुद्ण कर दिया हैं इदर से तो मेरे को एमरेल्स और इन्योवेट्व टेकनालोजी पॉंट्स मिल चुके थे सारे जींग को लूट में बाहर आ गया फिर तभी इस बीको लावा कैसा है यह तो फ्लोट कर रही है लगता भी यह लावा पूरा एकदम ऊपर तक आ आ सकता है और साथ में इदे तो मेरे को काफी सारे Sulfur के वोर भी दिख चुके थे अगर कभी भी मेरे को Sulfur की ज़रूत होगा तो मैं यहाँ पर आकर माइन कर सकता हूँ इदे तो Forst Travel Point भी है तो उसे मैंने Unlock कर दिया उसके बाद यहां से मैंने काफी सारे सलफर को भी कलट कर लिया मैंने तो पूरा मेरा भैक को भर दिया सलफर से अभी तो मैं डिक से चल भी नहीं पा रहा हूँ साथ में मैंने मैट में मार्क करकर रख दिया ता कि कभी भी मेरे को सलफर की जरूरत हो का तो मैं इदर आकर माइन कर सकता हूँ उसके बद मैं अपने बेस में आ चुका हूँ और इदर तो कुछ गन पॉर्डर अल्ड़री क्राफ्ट हो चुका तो उसे मैंने कलट कर लिया तब ही मेरे को याद आए कि मैंने हाइपर शील्ड को अनलॉक करके रखा था कि नहीं से अभी तक मैंने बनाया ही नहीं तो मैंने उसे जल्दी से बना दिया और साथ में मैंने उसे एक्यूब भी कर दिया मैंने देखा कि इसका शील्ड तो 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 बहुत जादा है और मेरा पूराने शील्ड को देख सकतो इसका तो 540 है इसका मतलब बहुत जादा है भाई अभी डवल हो गया मेरा भी शील्ड का और साथ में मैंने गन पॉडर को भी क्राफ्ट करने के लिए लगा दिया अभी बस मेरे को एक और लेवल अप करना पड़ेगा तब मैं लेजंडरी स्पियर्स को भी क्राफ्ट कर सकता हूँ शायद तब मैं फ्रोस्टे इनको अच्छे तरीके से पकड़ पाऊंगा ने तो वो बार बार मेरे को आखरी में ही मार देता है फिर मैंने बहुत सारे हैंडगन की एमो क्राफ्ट करने के लिए लगा दिया पूरे की पूरे 900 बुलेट्स मैंने इदर क्राफ्ट करने के लिए लगा दिया मेरे यह सबसे यह बहुत होंगे फिर मैंने देखा कि इधर तो अलड़ी को सालाड कुक हो चिके तो उसे मैंने कलट कर लिया और वापस कुक होने के लिए रख भी दिया था थोड़ी दिर के बाद इन लोगोंने हैंडगन के एमों क्राफ्ट कर दिया तो उसे मैंने कलट कर लिया उदर से मैं चला गया इस wandering trader के पास इदर से मैंने asphalt rifle का bullets खरिद लिया वैसे तो मैं जादा नहीं खरिद पाया क्योंकि मेरे पास gold नहीं था फिर उदर से मैं जब वह पस है इदर तो काफी सारे salad कुक हो चिकी थी तो उसे मैंने गलट कर लिया और साथ मैं मैंने baked berries को कुक होने के लिए लगा दिया उसके बाद इनका feed box में मैंने वो सारे के सारे salad को भी रख दिया तो इदर तो इनके लिए काफी अच्छे सा food है तो इदर से या काफी अच्छे सा खाना भी ना करते रहेंगे और मेरे लिए काम भी करते रहेंगे फिर मैंने shotgun के cells भी craft करने के लिए लगा दिया ये bullets ने बहुत ही जल्दी खतम हो जाते यार और उपर से legendary pulse से इन से उतना damage भी नहीं होता है सिर्फ एक एक का damage होता है उसके बद मैं आ चुक हूँ इस लावा बायम में इदर कुछ pulse को मेरे को catch करने है तब ही मेरे को ये चोटा सा चुटकू दिखा था लेकिन ये बाग ता बहुत तेज है मैं इसे bullet मार हो उससे पहले काफी ज़्यादा दूर बाग गया लेकिन जैसे तेसे इसे मैंने काफी ज़्यादा low करकर catch कर लिया था तब ही इदर मेरे को एक आग वाला घोड़ा भी दिखा था तो ये से भी शाहिद मैंने catch नहीं किया होगा तो इसे भी मैंने catch कर लिया ये जुटको तो वापस आ चुका है शाहिद ये उसका दोस्त होगा इसलिए मेरे उपर attack कर रहा है तो इसे भी मैंने catcher कर लिया बड़ा आया दोस्ती नहीं बाने के लिया खुदी catcher हो गया मैं इन pulse को पकड़ी रहा था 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 भी मेरे को एक scorching mind shaft मिली तो उसके अंदर में चला गया देखने के लिए कि कौन है मैंने जब इसके अंदर गया मैंने देखा कि लेवल 49 का एक blazमट है तो मैंने जल्दी से अपने frost alien को छोड़ दिया उसे attack करने के लिए एक तरफ frost alien उसे attack कर रही थी दूसरी तरफ में भी handgun से उसे अच्छा कासा damage दे रहा था लेकिन इसने तो frost alien कोई आग लगा दिया वो काफी जदा damage ले रही थी तो काफी जदा attack करते करते रहने के बाद इसका आदी health तो कम हो चुकी है अभी बस आदी बाकी है इसी तरीके से मेरे को इसे attack करना है तो काई सब यह काफी जदा low चुका है तो मैंने जल्दी से अपने frost alien को अंदर ले लिया था फिर मैंने इसे catch करने के लिए शायद यह catch हो जाएगा ओके ओके भाई यह catch हो चुका है मेरे को लगा नहीं था यह एकस्पीर में catch हो जाएगा चलो बढ़िया है फिर मैं जब बाहर आये था तो यह चुटको मेरे को वापस से मिल चुका है तो इससे मैंने काफी जदा low करकर अपना pulse wheel फेक दी से catch करने के लिए और मैंने देखा कि इसको तो मैंने 10 बार capture कर लिया यह काफी अच्छी बात है अपने xp भी एक तरफ मेरे को बढ़ाता रहना पड़ेगा फिर काफी जदा explore करने का प्यात मेरे को एक ओर destroyed mineshaft मिल चुकी थी तो उसके अंदर मैं चला गया इधर तो level 48 का ashtagon है और मैं जैसे इसके अंदर गया यह तो मेरे उपर attack करने लग गया तो मैंने जल्दिस अपने frost alien को चोड़ दिया उसके उपर यह frost alien तो उसे एक ही बर में जमा भी दिया था और देखते देखते इसका health तो आधी खतम भी हो चीकी है फिर तब ही इसने पता नहीं कोई तो tracking missiles मेरे उपर चोड़ दिया जैसे तैसा उससे में बच कर निकल गया लेकिन तब ही मैंने देखा कि frost alien ने तो इसे वापस से जमा दिया था तो गाई सब यह काफी जादो लोग चीकर तो मैंने जल्दिस अपने pulse fire फेकने की कोशिश कर ही रहा था तब ही frost alien ने इसे मार दिया है इससे मेरे को catch करना था यार इसने तो मार दिया मेरे को लगा नही इसे frost alien को damage दे रहा था तो शायद यह frost alien को मारने में मदद करेगा लेकिन फिर तब ही इसने मेरे उपर एक ऐसा attack कर दिया एक ही बार में मेरे पूरा shield खतम कर दिया इसने यह तो कुछ जादा ही ताकतवर है फिर काफी देर इससे fight करने के बाद अभी इसका health almost low चुका है तो मैंने और थोड़ी से shotgun से इसे damage दिया इसका health थोड़ी से low किया फिर pulse फिर फेक है इसे catch करने के लिए लेकिन इसका नाटक इतना ज्यादा है यह बार बार बाहर आ जा रहा था वह सब कितना ज्यादा नाटक है यारे इसको बार बार बाहर आ रहा उपर से मैं ultra sphere फेक रहा फाइनली इसे मैंने catch कर लिया फिर उदर से मैं चला गया एश्टोगन के पास पिछली बार इसे मैंने मार तो दिया तो लेकिन catch नहीं किया तो इस बर मेर को इसे catch करना इसलिए मैं वापस आ चुका हूं इसे पर करने के लिए फिर तभी इसने मेरे उपर एक ऐसा attack कर दिया जैसे तैसे उस attack को मैंने dodge कर दिया था काफी खतरनाक attack किया इसने एकदम निक्नोमस जैसे attack करते नहीं उस तरही किसे इसने attack किया फिर थोड़ी दियर इसे fight करते रहने के बाद अभी ये काफी ज़दा low चुका है तो मैंने अपने pulse spear fake दिया से catch करने के लिए और साथ में मै अपने pulse को comment दिया कि attack नहीं करने के लिए नहीं तो यह वापस से मार देगा यह तो भार आ गया तो थोड़ी से मैंने damage दिया फिर इसे मैंने पकड़ने की कोशिश किया यह भी blazement की जैसा बहुत नाटक कर रहा था पकड़ में आई नहीं रहा था तो मैंने इसे बहुत ही P.S. waste करने के बाद इसे मैंने पकड़ तो लिया शायद इन pulse को मैंने को capture करने के लिए legendary pulse यूज करना पड़ेगा तब जाकर वो जल्दी capture होंगे फिर जो भी हो finally इसे मैंने capture तो कर लिया फिर उदर से मैं अपने base में आ चुका हूँ और blazement को मैंने अपने party के अंदर रख दिया शायद यह फ्रोश्टेल इनको मारने में काम आ सकता है मतलब जादा damage दे सकते है इसलिए मैंने इनको रख दिया है मेरे को अपने shotgun के भी repair करना है उसके लिए polymers शाहिए तो मैं इन हातियों को मारने में लग गया यार यह हातियों का भी ना बहुत ही जदा नकरे है ज फाइनली एक दिखा तो मैंने इसे जल्ली से मार दिया फिर उसके बाद मेरे को एक और मिल गया तो उससे भी मैंने मार दिया था इधर से भी मेरे को high quality oils मिल चुके थे फिर वह पस आकर मैंने काफी जारे polymers को craft करने के लिए लगा दिया मैंने देखा कि handgun भी काफी ज़दे damage हो चीकी तो उससे में मैंने repair कर दिया थोड़ी दिर में इन लोग ने polymers भी craft कर दिया तो उससे भी मैंने collect कर लिया और shotgun को भी मैंने repair कर दिया यह काफी ज़दा damage हो चीकी थी उदर से मैं जला गिया इस digit wandering trader के पास मेरे को कुछ सामान मिले उनको जब मैंने मारा था तो वो सारे सामान को मैंने इसे बेच दिया इसने मेरे को इदर से काफी अच्छे से gold दे दिया तो मैं जितना assault rifle के bullet खरी सकता मैंने खरी लिया और इससे तो मैं जादा नहीं गरितवाया फिर उसके बाद मैं लग गया काफी सारे pulse को capture करने के लिए क्योंकि अभी बारी है मेरे levels को भी अप करने के लिए लेकिर उन्हें capture करने की वज़ए मैं गल्ती से उन्हें मार दे रहा था फिर तभी यह कुटा ता मेरे को वापस से मिल चुकी यह कुटा या फिर टाइगर जो भी है आपने इसे कमेंट करकर बताओ जैसे तैसे इसे मैंने लो कर दिया और जल्दी से इसे कैच करने के लिए लगे लिए इसको मैं और चे बार कैच कर सकता हूं जिससे मेरे को एकस्पी बॉनस मिलेगा तो मैं इन पल्स को ढूंड रहा था तब यह कुछ आइस वाले हिरेंस मिल चुके तो उससे वह बिए काफी ज़्यादा लो करकर अपने पल्स फिर फिक दे अराम से सो रहे थे तो मैंने जल्द इसे गौली मार कर इनको कैच्चर कर लिया हो कि अभी तक इने तो मैंने जादा नहीं कैच किया काफी बार मैं इसे कैच कर सकता हूं अभी उसके बाद इदर तो मिल चुका तो इसे भी मैंने काफी ज़्यादे लो करकर अपने पल्स फि तो मिले और साथ में इदर तो मेरे को लिफ्ट मंग एफीजी भी मिल चुका है अभी ये मेरा कोई काम का तो नहीं है लेकिन ठीक है इसे मैंने कलट कर लिया फिर मैं काफी देर तक इन चेंचो को कैच करने में लग गया अभी तो मैंने इसे नौ बार पकड़ लिया अभी बस से फाश्चलिण को निकाल दिया और उसे दिखाया की बाई देख तरा स्टैच्यू कितना बढ़िया है वाई इससे पता ही होगा यह दर का राजा है बूलना पड़ेगा इसका स्टैच्यू काफी बढ़िया है फ्रोस्टेलिंद भी देखकर यसे काफी जादा खुश हो ग तब जाकर मेरा XP क्याने जल्दी जल्दी बढ़ती रहेगी फिर मेर कोई SP भी मिल चुकी थी तो इसे भी मैंने कैप्चर कर लिया इसको भी मैंने 10 बार कैप्चर कर लिया अब इमें 44 लेवल को काफी जदा नजदीक भी आ चुका हूँ इसे भी मैंने 10 बार कैप्चर कर लिया इसे के साथ मेरा लिवल्स भी 44 हो जगे वैसे तो लिवल्स इंक्रीज करने के लिए एक ही बड़िया तरीका ये है कि तुमको काफी ज़रे नएने पल्स को कैप्चर करना है फिर मैंने इन स्टार्ट पॉइंट्स को यूज कर दिया लॉक कर दिया था अगर मैं एक और लेवल इसी तरीके से अप कर दूंगा ना तो एसल्ट रइफल का एमो वे में क्राफ्ट कर सकता हूं बार बार मिरको उसके पास जाकर एमो घरिदना पड़ रहा है जिसके लिए मिरको बहुत सरे गोल्ड चाहिए अभी मिर पास गोल्ड समय यह तो द примricting देखने के लिए की और में फिसके अंदर मैं इसके अंदर गया और इदर तो एक लड़की आई थी इसमेने मार दिया न इस से तो मैंने मार दिया अरे ये तो वही है न एक लाइलीन लेकर आती है इसका नम शायद लिली एंड लाइलीन है ओके भाई दौसों एंट्री था वैसे तो कूलना पड़ेगा इसका एंट्री काफी बढ़िया है सच में बूलो इसका एंट्री तो काफी अच्छा और ये इससे भी ज़्यादा प्यारा है वैसे तो इसे मैंने अलड़ी एक बर हरा चकाओं चलो एक और बर इससे हरा देते हैं इस बर मैं इसे ब्लेजमेंट को छोड़े देता हूं ब्लेजमेंट दिखा अपनी ताकत मार उस अटेक करने के लिए वैसे तो उसका भी हेल्थ आदा हो चुका है अभी तो इसका आदी हेल्थ बची है तो ये आराम से मार देगा मेरे को लगता है मेरे को ना साथ में इनको खाना भी खिलाता रहना पड़ेगा तब ही जल्दी जल्दी रीजन रेट होते रहेंगे नहीं तो इनका हेल्थ काफी जदर डाउन हो जाएगा ओ भाई सब इसने तो काफी जदर लो कर दिया अभी तो फिलेरियस को भी बेजने पड़ेगा फिलेरियस दिखा अपनी ताकत मार दे इस एकी बार में ये ब्लेजमर्ट तो ज्यादा इसे एटक कर ही नहीं पाया दोनों मिल द्याल लेकिन एकसपी उतना जाधा मिली रही सिर्फ साथ अजार यह एकसपी मिली है इसससे एक पल कोई कंपचर कर लेता उससे मिरेको जादा एकसपी मिल जाएगा फिर उसके बद में वापस से इन पल्स को केप्चर करने में लग गया है तो इसको भी जगंड मिल चुकी दूबर कैच किया है अभी तो इसको में बहुत बार कैच कर सकता हूं जिससे मेरे एक्सपी बढ़ेगा फिर थोड़ी सी आगे जाने के बद इधर तो मेरे को विक्षिंच मिल गये तो इने भी मैंने लो करकर पल्स पीर फेक दिया क्याच करने के लिए तब ही मैंने देखा कि इधर तो एक मचली विच्छा रख फस गिया था तो जल्दी से उसे मेने लो करकर कैप्चर कर लिया मतलब मचली है तो पानी में होनी चाहिए ना इसे बाहर गुम रहा है इसलिए मैंने एक और मिला था तो उससे भी मैंने कैप्चर कर लिया उसके बद मेरे को और कुछ मच कर लिया उसे के साथ मैं आपको जल्दी आ रहा हुँ कि मैंने इसके साथ फैट कर दिया और फ्रोष्ट देलियन ने एक ही अटेक में उसको पूरा जमा भी दिया और आधी हेल्थ कम कर दिया उसे भाई यह तो कुछ जादे ही अग्रेसिव होगी है उसे देखकर वह भाई सब मेरे को लगता है यह मार ही देगा उसे वह भाई सब बहुत गंदा डैमेज देरा मेरे को अपने पल को ले लेना चाहिए नहीं तो फ्रॉश्टर इने मार देगा वैसे भी अभी इसका हेल्थ जादा बाकी भी नहीं है तो मैंने इसे हैंडगन से थोड़ी से डैमेज दिया लेकिन हैंडगन से जादा डैमेज नहीं हो रही थी तो मैंने शॉटगन निकला और डैमेज देना स्टार्ट किया इसे काफी अच्छे से इसे डैमेज देने के मैंने अपने पेसे काच करने के लिए देटर से जी काफी बड़ा साना में आप ँठाए कि कौन है कि इधर है कौन कोई लड़का है पहली बार मैं इधर लड़का देखा नहीं तो बार-बार यह लड़की आती है फाइट करने के लिए इसका कॉस्ट्यूम काफी अच्छा है यह तो कुछ इजिट में लोग रहते हैं उस तरी किसा लग रहा है मेरे को यह तो बढ़ करते हैं कितना है इसका हेल्थ एक लाग तीस हजार चला फ्रॉस्टेलियन को बेचते हैं तो मेरे को लगते हैं मार देगा देखना पड़ेगा वैसा इसका काफी ज़्यादा हेल्थ भी है मैं भी इसे शौट्गन से काफी अच्छे से डैमेज दे रहा हूं और दूसरी तर फ्रॉस्टेलियन भी काफी अच्छे से डैमेज दे रहा है अभी तो इसका 30,000 का हेल्थ ऐसे ही खतम हो गया अभी तो इसका 90,000 का करीब हेल्थ बाकी है लेकिन फिर तब ही इसने एक बयंकर तरीके से अटेक किया लेकिन फ्रॉस्टेलियन को कुछ डैमेज ही नहीं हुआ चाहिए इसको उस तरफ चला गया मैं तो इक दो बढ़िया तरीकिसे इसको शॉट्गन से डैमेज दे रहा हूं तो गाइस इससे बहुत देर तो फाइनली ये काफी जदा लो हुचका है अभी तो बस इसका थोड़ा सा हेल्थ बाकी है फिर मैं और फ्रॉस्टेलियन इसे क पीडियेफ ये कौन है इसको मिर दिफीट करना है वैसे तो और साथ में इस आईस यगा पर भी है इसे भी मैंने डिफीट नहीं किया इन दोनों को ये मैंने इतने तो बोसे बच गया बच गया अभी तो लोग को इनन पॉलिस से में को फाइट करना क्या हूं वह भाई सभी तो बहुत सारे लोग यार यह कोई मेरे को ऐसा लग रहा कि कोई बड़ा आदमी है लग तो ऐसा ही रहा ओके यह कुछ जादे अमीर भी लग रहा है मेरे को हाँ वह इसके पास बहुत सार पैसे है सच में बोलो तो अभी से में डरने लग गया हूं भाई यह लग रहा है कोई फेलेरियस हैर अभी तो फाइट स्टार्ट हो गया फाइट करकर देखते हैं जल्दी से फ्रॉस्ट इलमें को बेज देता हूं लेकिन फ्रॉस्ट इलिन मेरे को नहीं लगता है इसे ज्यादा डैमेज दे पाएगा क्युम्हें यह तो आइस पला है और फायर वाला ज्यादा लेकर आया ओं भाई यह मेरे उपर अडएक कर दे रहा है यह अलक्तिक है क्या है इसने तो इलेक्रिक अटकस्थ बीकर कर रहा है में एक दें से शॉटकन से कवी एच्छे देरा ता लेकिदत euh इसने मेरे उपर एक ऐसे अटक कर दिया और मेरे को आग लग चुकी है साथ मैं मेरा सील्ड भी बूरा खतम कर दिया और ये अलेक्ट्रिकल पल भी है भाई तो कौन-कौन से अटक आउर जानता है कितने से अटक करेगा एक तरफ आग भी चोड़ रहा और एलेक्ट्रिक अटक भी चोड़ दे रहा मेरे उपर मेरे को तो लगता है ये फायर और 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 अजरेक का मिक्स है मतलब एलेक्ट्रिक और फायर का मिक्स साइद फिर उसके बाद मेरे उपर इसने ऐसा अटक कर दिया बहुत जादा डैमेज दे दिया, मेरे को लगते ही है, मेरे को मार देगा इदर, बहुत जादा डैमेज दे रहा है, मैं इसे बचने की कोशिश कर ही रहा था, तब ही पता नहीं इसने एक रेड लेड कुछ आ गया, जैसे तेसे उदर से तो मैं बच गया, भाई ये तो बहुत जादा गंदा डैमेज दे रहा है और अभी तक मैंने इसे जादा डैमेज भी नहीं दे पाया तुम लोग देख सकते हो उसका हेल्थ जितना ता उतना ही है फिर मैंने एसल्ट रेफर से डैमेज देने की कोशिश किया लेकिन इसने वापस से मेरे उपर आग लगा दिया इससे बहुत जादा डैमेज होती है और साथ में ये मेरे ही पीछे पढ़ गया और अलेक्ट्रिक एटक भी बहुत जादा मेरे को कर रहा है अभी तो टाइम भी हो जारा मेरे को जल्दी इसे मारना पड़ेगा लेकिन पता ने फ्रोस्ट एलिन इसे कुछ डैमेज ये नहीं दे प वापस से मेरे उपर एलेक्ट्रिक एटक कर दिया और ये बहुत जादा डैमेज दिया मेरे को और अभी भी तुम लोग देख सकतो इसका हेल्थ बहुत जादा है और छे मिनिट ही भाकी है तो गाइस अभी मेरे को नहीं लगता मैं इसे हरा पाऊंगा तो इसलिए मैंने इसे जादा डैमेज देंगे फिर उदर से में चला गया इस डिजेट बाएं में तब मिनको यह धर एक सर्पेंट मिल चुका है तो इससे मैंने काफी ज्यादा लोग कर दिया और मैंने अपने प्ल्स फिर फेक दिया इसे कैच करने के लिए मेरे को लगाई था इसे मेना कर लिया था इसको तो अभी तक मैंने छे बारी कैप्चर किया और चार बर कर सकता हूं मैं फिर तब भी मेरे को एक सीक्रेट माइंड शॉफ्ट मिल गया वैसे तो मेरे को ठीक से दिखाने थोड़ी सी देखने के बद तब पता चला कि इदर एक माइंड शॉफ्ट है तो उसके अंदर में चला गया लेकिन इदर तो कोई बॉस नहीं एक ट्रेडर है तो उसके पास जाकर मैंने बात किया और देखा कि मैं अपने पल्स को इसका बेच सकता हूं और साथ में यह भी कुछ पल्स को बेच रहा है लेकिन वह सारे मेरे पास अल्रडी थे तो मैंने इसे खरीदा या नहीं मैं बस सिदर से जाही रहा था तब यह मिरे को एक छोटा सा आईडिया आया अगर मैं इसे मार दूंगा तो क्या होगा इसे अभी तक मैंने कभी मारा ही नहीं एक बर ट्राइ करते है वैसे भी मिरे पास फ्रॉस्ट ऐलियन है तो फ्रोज्टेलियर मार दे इसे एटक कर भाइंकर एटक कर ओके वो क्या था भाई सब इसके पस मीनि गन है ये क्या है ये हल जो पर काला से आगए ओ भाय सब क्या तगड़ा डेमेज दी अयर यो तो 50 लेवल का है ओ भाई सब गन्दा डेमेज दिया इसने ओके भाई फ्रोश्टे लेने तो इसे एकी बर में डौन कर दिया ओ भाई सब इसने भी काफी ज़्यादा डैमेज दिया मेरको पूरा स्क्रीन ही काला हो गया एकी बर में इसको ने मेरको कैसे भी करकर कैप्चर करना क्योंकि पचास लेवल का है अगर ये मेरको मिल जाएगा बहुत मज़ा आजाएगा लेकिन मेरको नहीं लगता है ये इतना ज़ल्दी कैप्चर होगा तो मैंने और थोड़ी से डैमेज दिया और इसे कैप्चर करने की कोशिश कर रहा था लेकिन ये तो बार बार बाहर आ गया वैसे तो इनका नाटक इतना ज़्यादा होता ना कि क क्या ही बता हूं जल्दी पकड में आते ही नहीं, तो ओके, पकड में आगिया इस तो, तो पच्चास लेवल का हेल जैप्री को मैंने कैप्चर कर लिया, लेकिन ये अभी भी जिंदा है, मिनी गन से बहुत जादा डैमेज दे रहा, तो मैं भी इसे काफी जादा डैमेज दे रहा था शौट गन से, फिर मैं इसे कैप्चर करने के लिए पल्स फिर फेक रहा था, लेकिन इसके उपर कुछ असर ही नहीं हो रही है, फता नहीं क्या खाता है, और आज क्री में फ्रोश्ट एलियन तो इसे मार भी दिया, इसके पास से मेरे कोई गोल्ड की मिल चुकी है, तो उसे मैंने कलट कर लिया, फिर मैं जब बाहर आया तो इदर एक शुजा को दिखा था, तो उसे मैंने काफी जद़ लो करकर अपने पल्स पे रफेक दिया, क्याच करने के लिए, और साथ मैं इसे मैंने क्याच भी कर लिया था, फिर दोड़ी सी आगे चैने का पद इदर तो मैंने कुछ नया पल्स दिखे थे, शाय देने मैंने पहले ही पकड़ लिया था खेर ठीक है एक बार मैं वो catch करकर चेक करता हम कि इसे मेरे को और कितना बार catch करना है तो मैंने एक को तो capture कर लिया और मैंने देखा कि इसे तो मैंने तीन बार capture किया है फिलाल तो इदर एक और है तो उसे भी मैंने बहुत ही जदा लो करकर capture कर लिया capture करने के बाद मेरे को पता चला कि इसका नाम तो Robin है बढ़िया नाम है वैसे तो फिर थोड़ी सी आगे जाने के बाद इदा तो मैंने को कुछ hangers मिल चुके वैसे तो इसका नाम hangy है लेकिन मैंने hangers रख दिया ये ज़्यादा shoot कर रहा है इसे क्यूंकि इनका हाथ इतना बड़ा है ना hangers जैसे ही लग रहा है मेरे को तो लेकिन ये तो बहुत ही ज़्यादा बूरा मान गया और मेरे उपर काफी गंदा attack कर रहे थे लेकिन जैसे दैसे करकर मैंने सारे को low कर दिया और इन्हें capture भी कर दिया था फिर उसके बाद मेरे को एक चमकता हुआ serpent मिला ये तो कुछ जादा ही चमक रहा है और बड़ा भी लग रहा है मैं इसे पकड़ने के कोशिश कर ही रहा था तब ये को syndicate Logan अभी इसे attack कर रहा है लेकिन frost alien ने तो इसे बहुत घंदा तरीके से damage दिया वो भाई अभी भी इसका आदी health बचा है इसका मतलब ये काफी strong पल तो है क्योंकि जब भी frost alien पहली attack में ही काफी सारे लोग मर जाते है इसने तो दो attacks jail लिया उसके बाद मैं इसे shotgun से damage दे ही रहा था तब ही blazement ने attack कर दिया और ये मर चुका है यार इसे मेरे को capture करना था और उपर से ये चमकता हुआ पल तो काफी अच्छा होता है तो वो तो मेरे को नहीं मिला लेकिन इसके दोस्त है तो मैंने इने ही capture कर लिया उसके बाद इदा तो मेरे को कुछ कच्छबे भी दिखे थे तो उन्हें भी मैंने काफी ज़दे लो करकर अपने pulse fire fake दिया catch करने के लिए और साथ में उन्हें मैंने catch भी कर लिया था और मेरे को दो बर इसे catch करना है तो बहुत ही ज़दा गरम गरम हो गे थी तो इसकी वज़े से मैं आए चुका हूँ ठंडी बायम में तब ही इधर तो मेरे को कुछ वामपू बाटम्स मिल चुके इन्हें भी मैंने capture नहीं किया था लेकिन मैं इन्हें capture करने के लिए pulse fire fake हो उससे पहले ही फेलेरियस ने एक को तो मार दिया और दूसरे भी almost मरने ही वाला था तो मैंने जल्दी से अपने pulse fire fake दिया उससे catch करने के लिए और lucky लिए एक ही spear में इससे मैं capture कर लिया था फिर काफी ज़्यादा ढूनने के बाद मेरे को ये वामपू बाटम्स वापस से मिला लेकिन इससे मैं capture करने के लिए अपना pulse fire fake ओ उससे पहले ही फेलेरियस इसे बहुत ही गंदी तरीके से मार दिया सच में बोलू तो ये फेलेरियस बहुत ही ज़्यादा श्रॉंग है एक तो ये अच्छे से वुड़ता भी है और एक भी काफी अच्छा करता है फिर उसके बाद इधर तो मेरे को दो वामपू बाटनम्स मिल गए तो उन्हें मैं जल्दी से capture करने के लिए अपना pulse fire फेक दिया दूसरे का मैं थोड़ी से low कर ही रहा था लेकिन वो तो मर गया और दूसरा भी बाहर आ चुका है तो उसे बने जल्दी से अपने pulse fire फेका लेकिन ये तो उससे पहले ही मर गया या इससे अच्छा capture हो जाते तो कम से कम जिंदा रहते बेचारे दोनों को दोनों मर गए दिको कैसे हो गए तो फिर मैंने एक chest open किया था भी उसमें से मिरे को कर लिया है और यह बार बार बाहर आ जा रहे और इनका नकरे भी कम नहीं है वैसे तो बिल्लियों को काफी जदा नकरे होते हैं लेकिन जैसे तैसे करकर मैंने इने capture तो कर ही लिया वह सब यह कुन है यह तो काफी जादर डेंजर जैसा लग रहा है इससा शायद मैंने अभी तक capture नहीं किया होगा वह बहाइस तो फत्तर भी फेकताया काफी जदे डेमेज देरा फिर मैंने इसे काफी जदर लो किया shotgun से और जल्दी से अपने Pulse फिर फेक दिया, लेकिन ए तो बाहरा गया था, फिर मैं इसे low करना जाता था, लेकिन उतने मैं ही मैंने उसे मार दिया, ठीक है कोई बात नहीं, इधर तो एक और है, कम से कम इसे मैं पकड़ लेता हूँ, तो दूसरे को काफी जाते low करने के बाद जल दिया सबस्क्राइब कीर 좀 के बारे में तुमने बारे में तुम्हें की आते है और उपर से में अल्ट्रा स्पिर को फेकर रहा हूं फिर भी यह बार बार बाहर हाया गया सा जैसे काफी सारे स्पिर्ट करने के पाद इसे मैंने capture कर लिया फिर उसके बाद इधर मेरे को कुछ वांपू बॉटम्स मिल गए उससे मैं पल्स बेर फेक कर क्याप्चर करने की कोशिश करूँ उतने में ही वो मर गए वैसे तो यह हर बार को गयाबे मैं क्या करूँ चलो ठीक है एक और बचा है इसे तो कम से कम मैं मार देता हूँ देखा अब भी मेरा मुझ से वो ही निकल रहा कि मेरे को मारना है लेकिन चलो इसे मैंने क्याप्चर तो कर लिया और मैं इसे दो बर क्याप्चर कर सकता हूँ मैंने तो ध्याणी नहीं दिया मेरा लेवल्स 45 हो चेक है फिर मैंने अपने स्टार्ट पॉņ וה heath को इंक्रीज करने के लिए क्यूंकि इन पस से लड़ने के लिए health ज़ादा important है उसी के साथ मैंने Technology Points में Assault Rapper का Ammo Recipe मैंने Unlock कर दिया अब से मेरे को Ammo खरीदने की जरुवत नहीं है मैं अभी Craft भी कर सकता हूँ और साथ में मैं Memo Rest और Wampoo Bottom का Saddle भी बना सकता हूँ इस Level पे फिर मैंने देखा कि Level 46 पे Pulm Metal Armor Unlock होगा मेरे को लगता कि Pulm Metal Armor और भी बहुत जादा Strong होगा फिर Impulse को पकड़ते पकड़ते रात हो चकीती और इदर मेरे को एक नया पल मिल चुका है और ये रात में ही Spawn होता है इसे मेरे को Capture करना है तो मैंने जल्दी से अपने Shotgun से इसे बहुत जादा Damage दिया और साथ में इसे मैंने Capture भी कर लिया था वैसे तो इसे ढूणना बहुत जादा मुश्किल है क्यूंकि ये रात में Spawn होता है और काफी कम होता है पूरा रात बर मैं इन पल्स को Capture करता रहा और करते करते सिपलिक्स को मैंने 10 बार Capture कर लिया वैसे तो मैं बहुत देर से इन पल्स को Capture कर रहा हूँ लेकिन XP है की बहुत ही कम Increase हो रही है अब लेवल 46 होने के लिए तो बहुत सरे पल्स को Capture करना पड़ेगा उसके बाद मैंने इस प्रोसेस को Continue रखा और Wampoo Bottom को भी मैंने 10 बार Capture कर लिया भाई यह सच में मूलों बहुत ही ज़दा Hard Process है एकदम लगातर पल्स को Capture करते रहो करते रहो यह कुछ जादा मुश्किल तो है फिर उसके बाद इस आइस बायम में में मेरे को एक Green वाल Wampoo Bottom मिला नॉर्मली यह इदर Spawn होते ही नहीं यह कैसे Spawn होता है यह Ice वाला ही Spawn होता है इससे मेरे को Capture करने हो ऐसे तो लेकिन हर बार की तरीके से मैं इसे Capture करूँ उससे पहले ही Filarious ने उसे मार दिया देखो एक होता है न तो मैं इसे मार देता है लेकिन दो है तो मैं नहीं मार सकता हूँ Filarious तो कुछ जादे ही Strong है और उपर से ही Ice Pulse है इसकी वज़े से जादा Damage बढ़ेगा इनको फिर उस बायम को चोड़कर मैं एक और नया बायम मैं आचुका हूँ इदर मेरे को कुछ Serpents मिल चुके जो पानी वाले हैं तो इने मैंने जल्दी से Pulse फिर फेक कर Capture कर लिया था दूसरों को भी मैंने Capture करने के कोशेश किया लेकिन उससे मैंने मार दिया इदर तो बहुत सारे मेरे को Serpents देख रहे थे तो मैंने एक एक करकर काफी सारे Pulse को Capture कर लिया लेकिन उन मेंसे जादा मैंने मार ही दिया था फिर मेरेको इधर एक गाई मिला तो उससे भी मैंने capture कर लिया और दोड़ी से आगे जाने के बाद इधर तो मेरेको एक pink ship मिली थी तो उससे भी मैंने capture कर लिया फिर मैंने देखा कि इधर तो syndicate लोगों ने एक tanji को बंदी बना कर रख दिया विचारा तो बहुत जदा रो रहा था उसे मैंने छोड़ दिया बहुत ही जदा खुश हो गया और इसे के साथ इसको भी मैंने 10 बार catch कर लिया फिर और दोड़ी से explore करते रहने के बाद मेरेको ये pink ships मिल चुके इनने भी मैंने capture कर लिया था उन सारे को मैं एक एक करकर capture करता गया और साथ में मैं अपने पल्डेक में भी च候 कर रहता है कि मैंने और कितने pulse को catch करना है कौन से pulse को मैं बहुत जादा catch करना है आई से इसा सारे minne को एक चीज़ अच्छा लगता ही तो उन सारे को मैं 10 दस बर capture करता रहा तो काफी ज़यता तेर तक मैं इन पल्स को capture करता रहा और फाइनली बहुत सरे पल्स को capture करने के बाद मेरे लेवल्स अभी 46 हो चुके थे सच में बोलो तो बहुत ही ज़दा समय लग गया इन पल्स को capture करने में यह वैसे उतना जल्दी मिलते भी नहीं है काफी ढूणना बढ़ता इनको वैसे तो इधर एक है शायद इसे मैंने 10 बार कैपचर किया ओके अभी मैंने इसे 10 बार capture कर लिया इस पर मैंने अपने stat points को use कर लिया attack को increase करने के लिए हर चीज मेरे को increase करते रहना चाहिए सिर्फ healthy काफी नहीं है फिर काफी समय के बाद मैं अपने base में आकर एक electric furnace को build कर दिया जिससे मैं पाल ingots craft कर सकता हूं मतलब smelt कर सकता हूं थोड़ी दिर में सारे के सारे अनुबिस मिलकर इसे बिल्ट भी कर दिया लेकिन पाल मेटल ingots बनाने के लिए मिरे पास और नहीं था तो मैं चला गया अपने दूसरे base में जहां पर बहुत सरे और generate होता है लेकिन थोड़ी दिर पहले इदर मैंने पहुत सरे ingots को रख दिया स्मेल्ट होने के लिए यह क्या कर दिया मैंने यार ने तो मिरे पास बहुत सारे ingots रहते हैं फिर ठीक है फिर इदर काफी सारे ओर है इसे मैंने कलट कर लिया मेरे बैग तो इतना जदा भर गया कि मैं ठीक से चल भी नहीं पार रहा हूं तो मैंने grapping gun की मदद से जैसे तैसे pulp box तक पहुँच गया और अपना main base पर आ गया इदर रहकर मैंने pullingers को smelt करने के लिए लगा दिया और साथ मैं अपने base में कोई पढ़िया firepal नहीं है तो मैंने germanted को रख दिया क्योंकि इसका kindling तो 4 है यह बहुत ही जल्दी मेरे को pullingers melt कर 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 दे देगा फिर sulfur collect करने के लिए अभी तो मैं assault rifle का भी bullets craft कर सकते हैं जिसके लिए मिरे को बहुत ज़्यादा sulfur की ज़रूरत है ताकि मैं gun powder craft कर हूँ तो मिरे को जितना sulfur मिला इदर से मैंने सारे को mine कर लिया इतना mine कर लिया कि अभी मैं ठीक से चल भी नहीं पा रहा हूं मैं इस grizzling gun को use करते करते हैं जैसे तेसा मैं अपने base में पहुंच चुका हूँ इदर आकर मैंने काफी ज़्यादे gun powder को craft करने के लिए लगा दिया फिर वापस तो इदर मैंने काफी सारे sulfur को mine करता गया इदर से था मैंने बहुत ज़्यादा sulfur को collect कर लिया था मैं जब वापस अपने base में आ इदर तो gun powder इन लोग ने craft कर दिया था तो मैंने वापस लगा दे इनको craft करने के लिए मिरको तो अभी बहुत सरे bullets की ज़रूत है तो मैंने काफी सरे assault rifle की bullets craft करने के लिए लगा दिया अभी मैं जाने वाला हूं frost इले इनको मारने के लिए तो bullets बिल्कुल भी कम नहीं होनी चाहिए मेरे levels भी अभी काफी अच्छे गासे होगे तो शायद मैं उसे catch कर सकता हूं और साथ में मेरे को Spears का भी जरूत होगा अभी के लिए मैं legendary Spears तो craft नहीं कर सकता हूं तो मैंने ultra Spears लगा दिया craft करने के लिए लेकिन ultra Spears उतना जादा capture rate नहीं होगा उद्दर मेरे को legendary Spears चाहिए थोड़ी दिर के बद इन्होंने काफी सारे ammo को craft कर दिया मेरे सबसे अच्छा कासा मेरे पास assault refer का ammo है लेकिन मेरे को और भी चाहिए होगा क्योंकि उसको हराना इतना जादा आसान नहीं होने वाला है फिर में ने देखा कि इदर त काफी काम आएगा क्योंकि यह जल्दी जल्दी हील करता है तो मेरे पस रहेगा तो ज्यादा बहतर होगा फिर मेरे टेकनोलजी पॉइंट से पल मेटल आर्मर को भी unlock कर दिया है अभी तो मेरे पस तकड़ा आर्मर भी आ चुका है और साथ में मैंने पल मेटल हेलमेट को भी unlock कर दिया फिर मेने जल्दी से पल मेटल आर्मर को craft करने के लिए लगा दिया इधर तो मैं तीन craft कर सकता हूँ यह आर्मर लेकिन मेरे को तीहन जरूत नहीं है एक ही चाहिए तो मैंने एक को ही लगा दिया थोड़ी दियर में अनुबिस ने तो craft भी कर दिया तो मैंने 150 डिफेंस है और 350 है तो यह काफी अच्छे से में अप्ग्रेड कर लिया पूराना आर्मर का भी डिफेंस उतना कुछ खास नहीं है अभी मैंने नया आर्मर को डिफेंस भी इंक्रीज है और हेल्थ भी मेरे को बहुत ज़दा इंक्रीज करता है तो मैंने जल्दी से पल्मे यार मेरे भाई सब क्या लुक है यह तो काफी ज़्यदा कूल है बहुत बढ़िया यार मेरे तो बहुत बढ़िया लग रहा मिरे को और हाथ में एसॉल्ट रेफर अगर पकड़ेंगे तो भाई साब मिरकू सच में लगी ने रहा कि मैं पालवर्ड खेल रहा हूं मिरकू त लेवल मैंने कर दिया अपने बेस का तो बहुत ही बड़िया तरीके से मैं प्रोग्रस कर रहा हूँ उसके बाद मैं लेजंडरी स्पीर्स को भी क्राफ्ट करने के लिए लगा दिया वैसे तो मैं जादा नहीं लगाया सिर्फ 6 को ही लगा पाया क्योंकि बालिंगर्स जो है मैंने आर्मर बनाने के लिए यूज कर लिया था लेकिन कोई बात नहीं इधर अल्रड़ी कुछ इंगेट्स मेल्ट हो चीके थे तो उन्हें मैंने कलेट्ट कर लिया और वह पर स्मेल्ट होने के लिए लगा दिया था फिलाल अभी तो मेरे पास 10 लेजंडरी स्पियर्स है इसका कैप्चर पावर 37 है मेरे को नहीं रखता कि ये 10 लेजंडरी स्पियर्स काफी होगा मेरे को और भी जादा चाहिए होगा फिर रात में मैं इन पल्स को कैप्चर करने के लिए निकल गया वैसे भी ये रात में इस पॉन होते हैं इनको मेरे को कैप्चर करना है तो मैं अपने पल्स पर फेक रहा हूँ लेकिन इनके उबर कुछ असर ही नहीं हो रही है पीछे तो मेरे सारी के सारे पल्स देख रहे इनको अगर ये वाल नहीं होता ना तो अब तक ये टफ़क ही जाते हैं उस सवारे लोग देख रहे हैं इसको थोड़ी सी मुश्किल हुआ था लेकिन फाइनली इन दोनों को मैंने कैप्चर कर लिया और साथ में इदर मेरे को टॉम बेट भी मिल चुका है तो उससे भी मैंने लोग करकर कैप्चर कर लिया था इसको मेरे को और पांच बार कैच करना है लेकिन ये रात में स्पॉन होता है तो थोड़ी सी दिक्कत है इसे कैप्चर करने में फिर मैंने पालड़ेक में चेक कर रहा था कि और किसकष पल्स को मिरे को क्ञिवर करना है और वह कहां पर ज़ादा मिलते हैं फिर मैं वहाँ पर पहुंच गया और जितने भी पल्स से एक एक करकर में capture करता गया इधर तो मेरे को बहुत सारे स्वीपा मिल रहे थे तो उन सारे को एक एक करकर में capture कर लिया बोनस एकसपी को भी मैंने complete कर दिया इसको भी मैंने 10 बार पकड़ लिया था फिर उदर से मैं थोड़ी सी आगे गया इधर मिल को कुछ मचलिया दिखे थे यह चल रहे इधर पूरा रेगिस्तान है और पानी नहीं होने के वज़े से बहुत ही ज़्यादा रो रहे थे तो मैं इनने क्याच कर लिया वैसे तो इनको भी मैं 6 बार क्याच कर सकता हूं इधर तो एक और है तो उससे भी मैंने capture कर लिया उसके बाद मैं जब इस मुर्गी को capture कर ही रहा था तब भी यह अनुबिस मेरे बीचे बढ़ गया भाई अभी मिरको तेरे से fight नहीं करना है अगर मैं मैंने frost alien को चोड़ दिया नहीं बहुत ही गंदा बिटे का बॉल रहा है चलो जो भी है इस मुर्गी को तो मैंने 10 बार catch कर लिया अभी इधर से चलते है फिर वापस से इधर मेरे को यह चलते हुए मचली मिल चुके है और बहुत ही जदो रो रहे पानी नहीं होने के वज़ बार capture कर लिया देखो मेरे को ऐसा लगता है कि जितना हो से कि उतना सारी लेवल मेरे को अप करकर फॉस्टेलिन के साथ fight करने के लिए जाना चाहिए अब सब लों को तो पता ही है वो कितना जाद ताकतवर है और कितना बार उससे fight करकर मैं हार चुका हूं और यह पागल अन बार कर लिया है यह पॉल्स पखना वह से तो मेरे को वह काफी बेकार लगता है लेकिन कच करना तो पड़ेगा ही जिससे मेरे को एकस्पी बढ़ेगा जैसे जैसे मेरे लेवल अप होता जारा ना तो और ज्यादा मुश्किल हो जारा xp increase करने मैं मैं थोड़ी सी आगई या इदर मेरे को कुछ मचलिया दिखाते हैं जो चल रहे हैं इदर कितने सरे मचलिया है जो चल भी सकते हैं पहानी में उनको नहीं रहना है उनको तो बाहरी रहना है तो मैंने जल्दी से अपना पल्स फेक दिया इन्हें कैप्चर करने के लिए और इसे तो अभी तक मैंने इन्ह इन बारी capture किया, आभी मैं बहुत बार इने capture कर सकता हूं, फिर मैं इन पल्स को capture करने में लग गया और capture करते करते में 10 बार इने भी capture कर चुका हूं, मेरे इस अब समें थोड़ी सी नजदीक आ चुका हूं level 47 के, इसी तरीके से में और पल्स को capture करना पड़ेगा तब जाकर मे Widow Undertale फिर उसके बाद मेरे को इधर डाइनमोर मिला मुने इसे चाध बार पकड़ा ही नहीं होगा तो मैंने काफी जाधर अपने पलस फिर फेक धिया उसे कैच करने के लिए और मैंने catch भी कर लिया, हाँ इसे मैंने दो बार ही पकड़ा है और मैं आठ बार इसे catch कर सकता हूँ साथ मैं इधर मेरे को एक designer वाला गोड़ा भी मिल चुका है तो जल्दी से मैंने उसे low करकर capture कर लिया फिर मैंने देखा कि इसको भी मेरे को बहुत बार capture करना है इस बार में यह बहुत ज़्यादा मिल जा रहे थे तो मैंने एक एक करकर काफी सारे इन घोड़ों को catch करता गया तो बहुत समय से capture करते करते रहने के बाद इन्हें भी मैंने 10 पर capture कर लिया और साथ में मेरे levels भी 47 हो चुके थे अगर सच में बोलो यह grind काफी ज़्यादा हाड है क्योंकि लगातार pulse को पकड़ते रहो पकड़ते रहो यह बहुत ही ज़्यादा हाड हो रही है और उपर से यह इतना जल्दी मिलते भी नहीं है तो वह एक दिक्कत है वैसे तो मिरेको catch करने में ज़्यादा साहुनहें नहीं लग रहा जिया ना तो मैं जल्दी से उन्हें मार पाराहूं लेकिन धुणने में मेरेको काफी ज़्यादा दिक्कत हो रही है मेरे को तो लगता कि इतने लेवर्स काफी होगा क्योंकि यह बहुत ही जदा हाट वोजार ही है यह प्रोसेस उसके बाद मैंने टेक्नलजी पॉइंट से वेपन एसेब्ली लाहिन को अनलोक कर दिया पिर तब ही मैंने देखा कि इदर तो मैं एस्ट्रोगन का साडिल अनलोक कर सकता हूं वैसे तो फ्रोस्ट इलियन से राइड करने में तो बहुत ही साथ मज़ा आएगा लेकिन इसके लिए 48 लिवर्स शाहिए ये थोड़ी सी मुश्किल है वैसे तो अब सब लों को पता ही है इतना जल्दे में हार नहीं मानता हूं तो मैंने वापस से लग गिया इन पल्स को कैप कर लिया उसके बद मैंने पल्लिक में चेक किया कि और कौनकर से पल्स है जिसको मैं जादा बार कैप्चर कर सकता हूं और वो कहां पर मिलते है तो काफी सारे पल्स को कैप्चर करने के बद मेरे पल्स पीर्स ही खतम हो गए तो मैंने मेरे बेस में आकर इदर काफी सारे पल् को कैप्चर करने में लग गया फिर में जब मेरे बेस में आया तब मिने देखा कि इद्र तो पल्स पीस क्राफ्ट हो चेके थे तो उन्हें मैंने कलेट कर लिया और वह पस मेंने लेजंडरे स्पीस को क्राफ्ट होने के लिए लगा दिया वैसे तो जादा नहीं मैंने सिर्फ 11 लगाया क्राफ्ट करने के लिए उसके बाद मैं इस फायर वाली बायो में आ चुका हूं इधर भी मेरे को कुछ पल्स को कैप्चर करने आए इसे शाद मैंने कैप्चर नहीं किया होगा तो मैंने इसे काफी ज़दा लो किया और अपने इसंदी वैर इपकर एए राइड करने के लिए तो अभी इनके पास में आग Fisher करने के लिए हां यह आँ बहाए मेरे को पता है रेड होती है रेड तही तुम लोगने कितने सारे कम Scrude में मेनने की में हनला है obraze होती है सुरी ब्रेडी होती हैता ध выгляд बूल जाथ हो पताने कैसे इस पर माफ कर दो मेरे को तो यहां पर भी काफी सारे पल्स को में एक एक करकर दस दस बार कैप्चर करता गया वह से तो यह बहुत ही जादा समय लग गया यह कैप्चर करने में मैंने इस लीजबंग को भी दस बार कैप्चर कर लिया आप सब लों के याद होगा यह पहली मैंने मार भी दिया था फिर मैंने रागनाहॉर को भी दस बार कैप्चर कर लिया फिर मैंने बूशी को भी दस बार कैप्चर कर लिया वैसे तो इदर बहुत सारे कंटेनर्स है ये सारे ऐसे ही पड़े है उसमें से एक कंटेनर के अंदर मेरे को एक अंडा दिखा तो मैंने जाकर उसे कलट कर लिया ये तो लॉट स्कॉचिंग एग है इसे इंक बिट करकर देखते क्या मिलता है फिर उदर से आगे जाने का बाद मेरे को इदर एक फिशर मैंस का पॉइंट मिल चुका है तो मैंने जाकर देखा कि इदर क्या है इदर तो बहुत सारे घर बन के रहे है शाइद ये भी एक विलेज हो सकता है इदर भी एक मेंचेंट है तो उससे भी मैंने जाकर बात किया मैंने इसे मेटल हेलमेट का सिमेटिक बेच दिया वैसे भी ये मिले कोई काम का नहीं है ये भी काफी सारे बुलेट्स बेच रहा है पताने कौन सा रिंग बेच रहा इसे पहने होंगे तो फायर डैमेज मिलेको कम होगी वैसे तो इन विलेज में बहुत सारे गर है लेकिन इन घर के अंदर कोई है तो नहीं सारे के सारे बाहर ही है शायद फिशिंग करने के लिए गया होंगे उसके बद मैं बोपस से लग गया इन पल्स को capture करने में तो XP बढ़ने के लिए मैं बहुत सारे pulse को capture करता गया उसके बाद मेरे को यदिर एक फैंग लोप मिल गया और मैंने जिल्दी से अपने pulse फिर फेक दिया उसे catch करने के लिए इसको भी मैंने capture कर लिया वैसे तो इसे मैंने काफी बार capture कर लिया उसके बाद मेरे को एक और फैंग लोप मिल गया तो इसे भी मैंने बहुत ही जदा लोग किया और अपने pulse फिर फेक दिया क्याच करने के लिए और लखिली पहली स्पियर में ये capture भी हो जाती है इसको भी मैंने 10 बार capture कर लिया आप लोग को उसके बाद मेरे को एक हॉर्स बोलूँ या फिर क्या बोलूँ इसको समझ में तो नहीं आ रहा किया है इसको नहीं क्याच करना था तो तोड़ी सी आगे जाने का बाद ये घोड़ा तो वापस मिल गया इस बार मैंने कोई गल्टी नहीं किया और अपने pulse कोई जाएंगे मैं काफी जदा क्लोज भी आचिका हूं ओके इधर तो एक और है तो मैंने इसे भी लो कर दिया और शाटगन से काफी अच्छे से डामेज दिया फिर अपने पाल्स फिर फेक करने के लिए यह आग कौन जोड़ रहा पागल हो गया क्या अभी तुम मेरे को क्य लिएन का भी सैडल बना सकता हूं वैसे इधर एक हो रहा है इसे कैप्चर कर लेते पूरे 10 और ग्रियकोट क्रण पूँआ चीके थे तो उन्हें मैंने क्राफ्ट करने के लिए लगा दिया फिर मैंने स्टाट पॉंच को यूज कर दिया है क्योंकि अभी जिस जगह पर जाने वाले है उदर हेल्थ का बहुत ज़्यादा ज़रूरत है फिर इतने देर से जिसके लिए मैंने ग्रैंड किया उस चाहि जाना आता ही सामान चेंड सारे वह सारे मेरे पास पहले साही थे तो मैंने इसे जल्दी से बीह अब दिया और ये आर्मर भी काफी जादा कूल है भाई इस गेमेना मेरे को आर्मर बहुत अच्छा लगती ये दर देखो भाई कितना बढ़िया है ये आर्मर तो इसे सच में मेरे को लग रहा है कि मैं कोई दूसरा गेमिक खेल रहा है सभी मेरे को लग रहा है आर्मर लेकिन काफी बढ कर लिया दिया लेकिन ए양ा कौ से रिकान करा इंगर करने के लिए लेकिन इंश्टी झाइए तो में चला गए अपने किसरे रिफ़ेंट टी यहां पर तो पहले से कुछ इंगर समेह तो उन्हेवन मैंने कलेट कर लिया और On the wayia में वॉपस मेल्ट होने के लिए लगा तिया उसके बार मिरे मेन मैंने बेस में अगया और इदर मैं यह इस्ट होनको सैडिल क्राफट करने के लिए लगा दिया जिया ठोड़ी की दर इसमा इसमे चलाए्व भी रिजम्त voilà बिश Global से राइड करने के लिए यह कितना ज़्यादा खूपसरत है देखो भाई यह फ्रॉज्ट टेलियन वैसे तो पकड़ना में बहुत मुश्किल है लेकिन जब तुम एक बार इसे पकड़ लोगे ना तो तुम्हें बहुत मज़ा आएगा यह देखो यह देखो हवे में भी उड लेकिन कुछ भी बोलो फ्रॉज्ट के साथ राइड करने में अमतलब इससे मज़ा कुछ अलगी लेवल है मैं पता भी नहीं सकता मेरे सबसे वर्ते हैं मतलब इतना देर तक मैंने जो भी महनत किया इधर तक आने में मैंने बहुत सारे पल्स को कैप्चर किया लेवल सब किय अधार में अधर पारा इसलिए जल दी नहीं वुड़ पाएगा बहुत ही सलो है तो इसको रैड करने में वैसे तो इतना जव्यालिक नहीं आज आरहा है यह बहुत ही बार है यह मतलब राइड करने के लिए नहीं है चलो टेके से एटक करकर देखते कितना डैमेज देगा काफी अच्छे से डैमेज दिया लेकिन करने में बढ़िया है कुछ तो काम आया तो गाइस अभी को राइड करकर देखते हैं यह काफी बढ़िया पले वैसे तो क्यूंकि चल भी सकता है मतलब भाग भी सकता मेरा काने के मतलब लेकिन यह इतना फास्ट उड़ता नहीं है इसको बस एक एडवांटेज यह है कि यह च प्याइर रहते है है उसी तरी तरी मिरको लाग रहे है इससे देखने से तो गइस अब यह समय आ छुका है फ्रॉश्ट इलियन को पकरने का तो मैंने जो भी फायर पर से उनधünü 사म को मैंने अपने सारे फुट भी है तो कई दिक्कत वाली बात नहीं है मैं एक बार अपने टूल्स को भी चेक के लेता हूं सारे के सारे फुल हेल्थ है कि नहीं ओके यह बहुत जाता डैमेज हो चुका है शौटगन अच्छा होगा मैंने इसे रिपेर कर लिया ने तो उदर जाकर अगर हग द पास पहुंच चीह कहा हूं फ्रॉस्ट एलियन से अभी यह तो अभी से अटेक करने लग यह यह इतना जल्दी फाइट मेरे को स्टार्ट करना नहीं चाहिए यह क्या अटक है भाई बच गया ने तो फाइट स्टार्ट होने से पहले ही में टपक जाता है यह इतना जल्दी क्या इससे भी करकर पकड करें जा 걱정ा सुजा कु digo कु रीमार्दे से मिरको एकिन ने तुम मार देगा आराम से उसे मतलों वैसे त पूरा एकिन है वो इससे मार देगा करकर चलो फिलाल इसने आग भी लग दी अरे औरे यह वाली अटेक ने intuit वाई बच गया वासे थी पहप करने का समाई देगा तब तो मैं जाकर भागूंगा यह मेरे पीचे पढ़ जाता यार यह देखो इसको ना हमें इंदसे लड़ना तो मेरे पीचे क्यों पढ़ जाता यार पागल है तो अभी थो मैंने ब्लेजमेट को छोड़ दिया और उससे आग भी लगा दे निया वाले बच गया यह क्या था भाई यार बच तो गया लेकिन फिर भी इसने मेर को जमा दिया नहीं नहीं वह पस एड़क नहीं यह आइस वाली में से शोड़ देता यार सच भी इससे फाइट करना बहुत हार्ड है बहुत ज़्यादा मारता है भाई तो उससे जाकर लड़ा यह ब्ल को बताना पड़ेगा तब ही कुछ हो सकता है भाई तुम्हें क्या दिकता यार तुम मेरे पीछे क्यों बढ़ जाते हैं उससे जाकर लड़ो यह उससे फाइट करता बीच मेरे पास आकर फाइट करता है पतान वह देखो उदार एक फाइट करना और दूसरी अटक मेरे को क भाई इसका बहुत जदे हैल्थ खतम हो चकी है आकरी टाइम में ऐसे हरकते क्यों करता हूं कि मैं मर जाता हूं भाई इस पर मेरे को मारना नहीं है भागना है को कि उससे में काफी जदे दूर आ चुको अब यार यह पीचे ही पढ़ गया यह मेरे पीचे चोड़ता ही नही इसने मेरे को मार दिया और लेकिन इसे कैस्ट तो करना ही पड़ेगा इससे बहुत ही जदा इसको देकर घुसा आ जाता क्यूंकि यह बहुत बार मेरे को पीटा है यह ठीक है अभी तो मैंने ब्लेजमेट को चोड़ दिया और काफी अच्छे सी यह डामेज भी दे रहा है चल से कैच करने के लिए regla दिया करते ए लिए काफी पाते पाता जैसे मने काच कर लिया अगर मैं सच में बूलो कैच करते करते मेरे को इसने रुला दिया भाई बहुत गंदा मारा कितना बार मैंने इससे फाइट लिया और फाइनली मैंने इससे कैच कर लिया वैसे तो काफी ज़्यादा एपिक फाइट हुआ है है ठीक है चैसे तैसे इसे मैंने आखिर कार पकड़ी लिया फिर मैंने इसी इनको राइड करते करते अपने घर चला गया देखो कुछ भी बोलो फ्रॉश्टी लेंसे राइड करने में जो मज़ा है ना वो मेरे सबसे कोई और पल दे ही नहीं सकता सच में इस राइड करने में तो बहुत बढ़िया लगता है यह बहुत ज्यादा खूपशोर है तभी है देखो तुम लोग ने जो बोला वही सही है तो अभी पकड़ने जाते है जैड ड्राइगन को भी वैसे तो मेरे पस दो फ्रॉश्टी लेन है और मेरे पस आइस पल्स है तो उन्हें भी मैंने ले लिया वैसे तो दो फ्रॉश्टी लेन उन्हें उसे अराम से मार लेका लेक वो भाई यह तो मैंने देखा इन्हें यह काप मेरे को मिला था अगर आपको पता है तो मझे नीचे कमेंट करकर बताओ वैसे तो मेरे को नहीं बताई यह कहां से मिला मेरे को फिर मैं जल्दी से चला गया प्रोडक्शन एसम्बली के पास और मैंने देखा कि इसे क्राफ्ट क अब लिए तो मेरे को पल इमेटल इंगर शाहिए तो वने करने के लिए में चलागी अपने दूसरे वेस में यहां से मैंने काफी ज्यादा वोर को कलड़ कर लिया और साथ में इधर देखा कि इधर एक एक तो इंक्यूबेट हो चीकित तो जल्दी से मैंने उसे भी लिए वैला है वैसे तो इसे वह नपने नहीं नहीं है। फिर इधर जितने वह हैं उन सारे लोनको मैं अ करकम परिया। फिर मैं इधर इंतजार कर रहा था स्मेल्ट होने का वैसे तो ये स्मेल्ट होने में काफी ज़दा समय ले रहे थे तो मैं चला गया कुछ मैमरस्ट को मारने के लिए क्योंकि मेरे को हाई क्वालिटी ओइस चाहिए थे तो मैंने इसे थोड़ी सी लो किया फिर अपने पल्स फिर फिर फिक दे क्याप्चर करने के लिए और मैंने इसे क्याप्चर भी कर लिया था वो भाई इसको तो बहुत सारे स्किल्स है यार ये चमकने वाले पल्स तो काफी ज़्यादा श्रॉंग होता और ने ने स्किल्स भी सीख कर आते हैं फिर उसके बाद में इन हादियों को मारने में लग गया और काफी सारे हाई क्वालिटी ऑइल्स भी कलेट कर लिया फिर मैं वफस आकर पल्मेटर हिर्मिट को भी क्राफ्ट करने के लिए लगा दिया वैसे तो इसको बहुत सारे इंगेश यह थे वह भाई सब इदर देखो चार-चार अनुबिस मिलकर काम कर रहे हैं और साथ में में भी काम कर रहा हूं लेकिन फिर भी यह बहुत समय लग रहा है भाई इसे क्राफ्ट करने में अभी तक किसी को क्र और 560 का है तो मैंने इसे जल्दी से पहन लिया अभी जेट ड्रेगन से फाइट लेने में तो और भी मज़ा आएगा मेरेको तो लगता है कि मैं अल्मोस्त तयार हूं जेट ड्रेगन से फाइट लेने के लिए वैसे तो शायद मैंने पहले भी बोल दिया कि मैं जेट ड्रे लेजन्डरी पल्स प्राफ्ट कर सकते है तो पहुत ही जल्दी क्राफ्टिंग स्पीड बढ़ जाएगा फिर मैंने सारे सामन को चेक कर लिया एक बर सब कुछ मैंने ले लिया की नहीं और लीजन्री पल्स भी मेरे पास काफी सारे है बॉलेट्स भी है मेरे सबसे मैं तयार कि मैं जट ड्राइगन को मारूं वैसे तो इस जगा कोई देखने से मेरा पूरा फाइट जा रहा है अभी पता ने उससे में फाइट कर पाऊंग कि नहीं ओके भाई यह क्या था इदर तो प्रॉपर स्टेश बनाया और यह देखो भाई सब उसके पास जाने के लिए बहुत ज़्यादा डर लग रहा है हर जगह पस लावाई है अगर आग लग गया ना तो बहुत ज़्यादा डामेज होता है कि वह समय आ चुका है जट ड्राइगन को मारने का दस हजार है लेवल 50 है लेजंडरी सेलिस्टियल ड्राइगन वैसे तो सच में बोलूं तो मैं ब भी लड लेंगे इतना देर तक हमने ग्राइंड किया इससे लडने का तो अभी समय आ चुका है इससे फाइट करका देखते है मर जाएंगे दो मर जाएंगे लेकिन आज इसको पकड करी जाएंगे तो फाइंट को स्टार्ट करते हैं गाइस तो मैंने फाप्रॉश्टियल रहेगा तभी इससे फाइट करेंगे ओके थोड़ी से डर लग रहा है लेकिन स्टार्ट करते ओके बढ़िया है फ्रॉस्टे लिन काफी अच्छे से इससे डैमेज दिया 274 ओके भाई 250 काफी अच्छे से डैमेज दे रहा है इसे तो वैसे तो इसका एटेक में एन्हेंस कर द पाँगा क्योंकि आग लग तो बहुत जादा डैमेज लोंगा जल्दी से मेरे को फूट काना पड़ेगा ओ भाई सभी यार तुमको मेरे को क्यों एटक करना उससे साथ लाड़ो यार डर के बारे में क्या बोल रहा है मिरे कुस्छ समझ में नहीं आ रहा है नहीं मेरे उप चल की चैसे ले लिया लिए तो फॉल डैमेज के चकर में बहुत चाथ लेलेता है अरे यार तुमको मेरे से क्यों फाइट करना उससे फाइट करो ना यार यार यह पीछी पढ़ जाता है वैसे भी मेरा सीब्ग भी नहीं है नहीं मेरे उपर अठक मत करना में भाग ना पड डैमेज तो दे रहा है बस इसी तरीके से यह देते रहे बस आधी हल्थ आल्मोस्ट इसका कम हो चीकी है ने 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 मेरे पास मताना मेरे पास मताना है तुस्से लड़ फ्रॉश्ट लिए काम करी से जमा दे तब कुछ करी नहीं पागा ने ने वापस मेरे उपर एठक कर रहा लेता अरे तुसला ना मेरे पीछे क्यों पढ़ना है तुम्हें ने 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 ओफूटियी ले के नहीं चे करना एक्टेई ब्ले रहर है बहुत लेध में इसने यश्को ना मेरे तक करना रहता है यह कि देख आँथ आ जार जारा फॉट कह लेता हुँ अब यह तो वह अगना पड़ेगा एक नहीं मर नहीं आओंगा बस एक दिन रत रक लेहें रहाइं को नहीं आँगा नहीं नहीं वहापस करना है तिर को सिर्फ इलेंज से एटक करना है ने मेर को नहीं इतक करना थो अच्छे ज्रक न अगीन चोड़ दिया गया जोड जब सब्सक्राइब है क्या थेते हैं अब हम मेरे फीर बढ़ गया कितना ज़्यादे डामेज देने तुम्हें उससे जाकर लड़ भागल है भाई में मर जाओंगा नहीं भाई मैं तो मर गया मेरे लगता में जीत पहुंगा इसका अभी भी बहुत ज़्यादे अब पास औरी पीछे मत पीछे मत अना उससे लड़ तो भाई इनका जो 50% हेल्थ डाउन हो जाता नहीं तो यह हमारे पीछे बढ़ जाते भाई ने ने मेरे साथ मत लड़ा भाई फ्रॉस्ट इलिन कुछ तो कर सब मार दे इतने मुश्किल से तुम्हें बकड़ा है बस थोड़ी दिर उसे मार दे रहा मेरे हल्थ बस रीजन रेट हो जाए बस चलो ठीक हेल्थ रीजन रेट नहीं हुआ लेकिन शील्ड रीजन रेट हुआ है अभी यह काफी ज़्यादा लो हो चिका है अभी बेर को बिल्कुल भी नहीं मरना है और आग बिल्कुल भी नहीं लगना चाहिए यह दोनों चीज़ें नहीं होगा तो मैं इसे पकड़ लिया तो काइस अभी तुम लोग शौक्षे कह सकते हो कि मैंने पाल वर्ल्ड का पॉस को कैप्चर कर लिया जैट ड्रागन को वैसे तो अगर मैं सच में बलो मेरे को बिल्कुल भी नहीं लगा कि मैं इसे कैप्चर कर पाऊंगा तब जाकर वे कुछ कर पाऊंगा ऐसे मिरे अजए तो इसे कैप्चर कर लिया यह काफी अची वात हैं जैसे तैसे भाई बहुत ही जादा हाट वहाई और यह बहुत ही तो इतर चलते हुए मिर इदर से फिर मैंने टेक्नलोजी पॉइंट में चेक किया कि क्या इसका सैडल में अनलॉक कर सकता हूं लेकिन में ने देखा कि इसके लिए लेवल 50 चाहिए है यह बहुत हार्ड है अभी लेवल 50 तक जाने के लिए मतलब बहुत सारे पल्स को कैप्चर करना पड़ेगा यह ऐसा लगा और क्या इसका पार्ट फाइव आप छाते की नहीं अगर अगर आपको पार्ट फाइव देखना है और आपको पार्ट फाइव चाहिए जिसमें जट्रेगन का सैडल बनाऊंगा और पलेडियस नेक्रोमस उन दोनों को भी मैं हराऊंगा मतलब मेरे कहने के मतलब उसे मैं capture करूंगा तब मैं सारे legendary pulse को capture करूंगा और अभी तक मैंने दो tower possess को defeat नहीं किया उनको भी मेरे को जाकर defeat करना है एक फेलेडियस और shadow वेक इन दोनों को अभी तक मैंने defeat नहीं किया है तो बहुत कुछ अभी भी बाकि है इस गेम में अगर आप पार्ट फाइव दे अब आज का वीडिए में बस इतने अगर पसंद रही तो लाइक और साथ में सब्सक्राइब करना भूलना मात